स्वागत है आप सभी का Unacademy में। This is Manvendra Pratap Singh and let's start today's the Hindu news analysis. चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के न्यूज़ डिस्कशन की। जल्दी से एक बार थम्स अप कर दो कि मुझे ये पता पड़ जाए कि मेरी वॉइस जो है वो आप तक पहुँच रही है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है। और जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दो जिससे आपके और दोस्त लोग भी उठ जाएं, है ना। हम लोग इतने सुबह सुबह उठें तो दूसरों को बिना उठाए कैसे मानेंगे। तो ये दोनों काम आप जल्दी से करिए। मुझे बताइए कि मेरी वॉइस आप तक पहुँच रही है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है। And we will start our session, ठीक है। और डिजिटल बोर्ड जो है वो आज सही हो जाएगा, तो नेक्स्ट कल से जो क्लास लेंगे हम डिजिटल बोर्ड पे लेंगे। अभी कुछ टेक्निकल इश्यूज चल रहे हैं, मैंने आपको कल बताया था I think session में, तो उस डिजिटल बोर्ड के अंदर, इसलिए उस पर क्लास नहीं ले रहा हूँ। चलिए, और वैसे भी हमें पढ़ने से मतलब होना चाहिए तो पढ़ हम रहे हैं। जल्दी से वीडियो को शेयर कर दो भाई, कितना समय लगाओगे, इतना समय लगाओगे, इतनी बार बुलवाओगे। और थम्स अप कर दो, बता दो मेरी वॉइस पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है। तो I think मेरी वॉइस जो है वो पहुंच रही है, एवरीथिंग is fine. And इसी के साथ हम हमारे session को शुरुआत करते हैं। आज का हमारा जो session है वो स्टार्ट करेंगे हमारे आज के मोटिवेशन थॉट से। और बहुत ही शानदार बात यहाँ पे गाइज लिखी हुई है। ये बात यहाँ पे कहती है, if the plan does not work change the plan but never the goal. मतलब इससे शानदार बात सुबह सुबह हम लोग क्या पढ़ सकते हैं कि भाई होता क्या है ना कि देखो आप लोग preparation शुरू करते हो या फिर आप लोग कोई भी काम शुरू करते हो, हमें देखने को क्या मिलता है कि हम उस चीज़ को करते हैं बट कभी-कभी जिस तरीके से हम चाहते हैं उस तरीके से हमें रिजल्ट नहीं मिलता है। तो ठीक है भाई, रिजल्ट नहीं मिलता है तो हम लोग क्या करते हैं कि हम सोचते हैं कि हमने जो प्लान किया था वही गलत है, है ना। तो भाई कम से कम तीन चार ट्राई तो करो। ये लाइफ में हर चीज़ पे एप्लीकेबल होता है। आप लोग स्टूडेंट्स हैं तो मैं आप लोगों के लिए ये बोलूँगा कि ये आपके एग्जाम पे मतलब एप्लीकेबल होता है। आप कोई एग्जाम दोगे दो बार, तीन बार, चार बार यूपीएससी दे रहे हो, कम से कम यूपीएससी में तीन अटेम्प्ट तो लेके चलो कि भाई आपको आराम से देने हैं, ऑनेस्ट होके देने हैं। बहुत सारे लोग जो होते हैं वो बहुत इम्पेशेंट होते हैं, एक साल दिया नहीं हुआ, सोचते हैं कि भाई यूपीएससी अपने लिए नहीं है, छोड़ दो। पर भाई जिनके पाँच पाँच साल में सिलेक्शन हो रहे हैं, क्या फिर वो लोग अगर इम्पेशेंट होते तो क्या यूपीएससी में सेलेक्ट हो पाते? तो बहुत ही सिंपल बात है, आपकी लाइफ में ये हर स्टेप पे आप इसको इंप्लीमेंट कर सकते हो। If the plan does not work change the plan but never the goal. I hope I am clear, मेरी वॉइस और मेरी बात आप तक पहुंच चुकी होगी। गाइज अगर आपने अभी तक इंडिया का best learning platform Unacademy download नहीं किया है तो जाइए इसको डाउनलोड करिए। इंडिया के बेस्ट टीचर्स आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं एंड इनसे पढ़ने की अपॉर्चुनिटी को मत गंवाइएगा। बात करें Unacademy के Subscription की, तो आप Unacademy पे प्लस का Subscription ले सकते हैं, आप Unacademy पे आइकॉनिक का Subscription ले सकते हैं। What is the difference between plus and iconic? तो प्लस में देखो, आइकॉनिक में देखो, आपको दोनों में ही क्लासेस टीचर्स की देखने को मिलेगी। बट आइकॉनिक में क्या होगा कि अगर आपको समय समय पर लगता है कि भाई मुझे ये डाउट है, मुझे वो डाउट है, और आपको किसी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, सब्जेक्ट में कुछ प्रॉब्लम्स आती है तो उस सब्जेक्ट के एक्सपर्ट्स आपसे बात करेंगे। आप आंसर राइटिंग लिखोगे तो आपकी आंसर राइटिंग चेक करी जाएगी। तो ये तभी संभव है जब आप Unacademy का ये आइकॉनिक Subscription लेंगे, जिसका कॉस्ट 12 मंथ का है 69,500, 24 मंथ का है 1,07,000, 36 मंथ का है 1,41,000। बट बात क्या यहीं रुकती है? तो जवाब है नहीं। यहाँ पे we are there for you, हम आपकी हेल्प करने के लिए हैं। एंड आपने ये कोड यूज़ कर देना है, आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा इन Unacademy के इस सब्सक्रिप्शन में। तो डोंट वेट फॉर इट, जाइए सब्सक्रिप्शन लीजिए, क्यों अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं, जल्द से जल्द जाइए, पढ़ाई वढ़ाई शुरू करिए। और आप ऑप्शनल की तैयारी भी हमारे साथ कर सकते हैं, आप ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शन भी हमारे साथ ले सकते हैं। जैसा कि आपको पता है प्री 21 से पहले 6 महीने 5 महीने अब रह गए हैं, तो हमने 6 महीने का ये कोर्स लॉन्च किया, आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। हमने 2022 के लिए कोर्स, अ, लॉन्च किया है, आप उसमें इनरोल कर सकते हैं। हमने 2023 के UPSC के लिए कोर्स, अ, लॉन्च किया है, आप उसमें इनरोल कर सकते हैं। आप मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं, this is my profile on Unacademy, Manvendra Pratap Singh, आपको ये सर्च करना है, ये गंदी सी इमेज मिलेगी। यहाँ पे आप मेरी फ्री ऑफ कॉस्ट जो मॉडर्न हिस्ट्री की क्लासेस होती हैं वो अटेंड कर सकते हैं, जिसकी ऑलरेडी 21 लेक्चर्स वहाँ पे पड़े हुए हैं, आप जाके देख सकते हैं। एंड आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं for the PDF of this session. तो I hope I have got clear myself, मैंने अपनी बातें आप तक रखी हैं और इसी के साथ हम फिर आज के सेशन को बढ़ाते हैं आगे। तो आज हमें जो एडिटोरियल डिस्कस करने हैं वो है तीन। एक हम करेंगे pursuing national interest at the United Nation high table, then we will, uh, discuss another editorial taxing वाला, एंड लास्ट आर्टिकल जो है हम डिस्कस करेंगे routes to government private through partnership. ठीक है, बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहला आर्टिकल जो है वो है टैक्सिंग क्लंकर्स। देखो इस आर्टिकल पे मैं आगे बढ़ूं तो थोड़ा पहले आपको बेसिक दे देता हूं, ये आर्टिकल बताने की कोशिश क्या कर रहा है। देखो हमारे देश में बहुत सारे व्हीकल्स ऐसे होते हैं जो एक टाइम पीरियड के बाद भी चलाए जा रहे हैं और, और ज़्यादा पोल्यूशन कर रहे हैं। इसके चलते हुए सरकार जो है एक प्लान कर रही थी कि भैया after certain time period इन व्हीकल्स को बैन कर दिया जाए, इन व्हीकल्स को चलाना अलाउ नहीं रखा जाए। उसी के चलते हुए कदम बढ़ा था और उसी के चलते हुए ये आर्टिकल आया है। देखो क्या हुआ, from April first next year से ये इम्प्लीमेंट होगा और ऐसा मतलब अनुमानित है कि ये जो है ये चीज़ यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो जाएगी। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की एक प्रपोज्ड पॉलिसी थी जिसमें इनका ऐसा था कि जो गवर्नमेंट व्हीकल्स होंगी वो 8 इयर्स के बाद स्क्रैप कर दी जाएंगी और जो सरकारी, अ, प्राइवेट व्हीकल्स होंगी वो 15 इयर्स के बाद स्क्रैप कर दी जाएंगी। आप देख सकते हैं 15 इयर्स के पास स्क्रैप करी जाएंगी और 8 इयर्स के बाद आपकी गवर्नमेंट व्हीकल्स स्क्रैप करी जाएंगी। तो क्या ये डायरेक्टली स्क्रैप करी जाएंगी, कैसे स्क्रैप करी जाएंगी, क्या सोचा जा रहा है सरकार के द्वारा, क्या ऐसा पॉलिसी लेके आई जा रही है सरकार के द्वारा?
तो पहले मैं आपको समझा रहा हूँ कंटेक्स्ट। तो सरकार यहाँ पे कोशिश ये करने वाली है कि इन व्हीकल्स के ऊपर after this certain time period जो है वो रोड टैक्स बढ़ा देगी, ठीक है। अब रोड टैक्स बढ़ाने से क्या होगा कि भैया आदमी को जब लगेगा कि यार फालतू में मेरी गाड़ी में मुझे इतना पैसा ज़्यादा देना पड़ रहा है, इससे अच्छा कि मैं अपनी गाड़ी को बेच के हटाऊं या फिर अपनी गाड़ी को स्क्रैप कर दूं। और बेचना भी क्यों नहीं चाहेगा, क्योंकि बेचने का भी जो अमाउंट है तो कोई खरीदने वाला बंदा भी तो देखेगा ना कि भाई मान लो मैं तीस हज़ार रुपये में कोई गाड़ी खरीद रहा हूँ, आज की डेट में क्या होता है बहुत पुरानी पुरानी गाड़ी जो है पचास हज़ार साठ हज़ार रुपये मिल जाती है, लोग ले लेते हैं। अब अगर इसी के ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़े, किसी आदमी को पता है कि मैंने पचास साठ हज़ार रुपये में गाड़ी तो खरीद ली लेकिन चलाने में मेरा भट्टा बैठ जाएगा और एक महीने में मुझे अस्सी हज़ार रुपये नब्बे हज़ार रुपये टैक्सी देने पड़ जाएंगे, एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है, तो क्या ये आदमी कभी भी तीस पचास साठ हज़ार की गाड़ी खरीदेगा? जवाब है नहीं। तो यहाँ पे ये कोशिश करी जाएगी सरकार के द्वारा। अब उसको अपन थोड़ा डिटेल में देखते हैं, मैंने एक छोटा सा आपको बैकग्राउंड अभी दिया है। अब गवर्नमेंट ने देखो यहाँ पे डिसाइड ये किया था कि भैया जो कॉमर्शियल ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हैं और जो they will have to ten to twenty five percent extra on road tax after eight years. और मैंने एक चीज़ यहाँ पे तो गलत टर्मिनोलॉजी यूज़ करी थी, जो मैंने बोला था ना कि सरकार पब्लिक व्हीकल्स को जो होगा उसको एट इयर्स का होगा और प्राइवेट व्हीकल्स को आपका फिफ्टीन इयर्स होगा। ये पब्लिक नहीं है, ये होगा कॉमर्शियल, ठीक है। It it is not public, it's not about the government. जितने भी कॉमर्शियल व्हीकल्स हैं उसके लिए ये एट ईयर्स वाला नियम एप्लीकेबल होगा। करना क्या है, करना ये है कि भैया दस से पच्चीस परसेंट एक्स्ट्रा रोड टैक्स देंगे हर आठ साल के, मतलब आठ साल होने के बाद कॉमर्शियल व्हीकल्स जितने भी हैं। और वहीं जो आपके पर्सनल व्हीकल्स हैं, जो आपके प्राइवेट व्हीकल्स हैं, वो आपको पंद्रह साल के बाद जो है वो इस तरीके का ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा। तो ये जो स्कीम है ये कोशिश करी जा रही है लोगों के मन में एक डर बैठाने की regarding the more payment of the money, और इसके थ्रू सड़क पे से गंदे व्हीकल्स को हटाने की। तो यहाँ पे जो मेन पर्पस क्या है, पर्पस तो ऑफकोर्स हमें दिख रहा है कि एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना का पर्पस है, और उसके लिए पीनल टैक्सेशन का कानून जो है ये करने की कोशिश करी जा रही है सरकार के द्वारा, जिससे कि लोगों के अंदर कहीं ना कहीं डेटरेंस क्रिएट हो, ठीक है। फिर देखो राइटर यहाँ पे बोलते हैं कि जो ये एडिशनल टैक्स प्रपोज हुआ है ये ऐसा होना चाहिए कि जो बेचने वाला अमाउंट है उससे ज़्यादा हो। मतलब बिल्कुल सिंपल सी बात है ना, जैसे मान लो मेरे पास कोई जैन गाड़ी पड़ी है, जैसे पुरानी वाली छोटी गाड़ी नहीं आती थी जो मौत के कुएं में घूमती है, है ना, तो उस वाली गाड़ी को मान लो मैं तीस हज़ार रुपये में बेच सकता हूँ। अब मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, वही बात मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि किसी बंदे को पता है कि तीस हज़ार में गाड़ी तो खरीद लेगा और साल भर में इसके ऊपर एक लाख रुपए टैक्सी देना पड़ जाएगा, तो क्या कोई आदमी मेरे से गाड़ी खरीदेगा? जवाब है नहीं। तो मेरे पास ऑप्शन क्या बचेगा? इसको स्क्रैप करना। क्या करना? स्क्रैप करना। कोई अपनी गाड़ी को अपनी मर्जी से स्क्रैप थोड़ा करेगा, आप चाहे कितना भी पॉल्यूशन वॉल्यूशन का कहानी बताते रहो। तो फिर सरकार ने यहाँ पे ये पीनल वाला जो कॉन्सेप्ट लाया है इसके थ्रू करने की कोशिश करी जा रही है। और इसमें राइटर ये सजेशन देते हैं कि जो आप ये जो एडिशनल टैक्स लगा रहे हो ना, ये अमाउंट इतना होना चाहिए कि आदमी को ये लगे कि भाई ये गाड़ी लेने में मेरे लिए फ़ायदा नहीं है।
इसके बाद रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो हैं नितिन गडकरी साहब हमारे, उन्होंने ये भी कहा है कि जो ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्री है फ्यूचर में उसके प्राइजेस में रिडक्शन लाया जाएगा और उसका कारण यही होगा कि जो ये पुराने व्हीकल्स हैं ये रिसाइकल किए जाएंगे तो इनके जो सामान है वो यूज़ किए जा सकते हैं। तो 20 से 30% का गिरावट देखने को मिल सकता है ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन प्राइजेस के अंदर फ्यूचर में, जिससे कि लोग पुराने व्हीकल्स को खरीदने की जगह नए व्हीकल्स की तरफ अपना आ, कह सकते हो आपकी मूड बनाए खरीदने के लिए। इसके बाद यहाँ पे देखो राइटर जो हैं वो ये भी बोलते हैं कि व्हीकल रजिस्ट्रेशन डेटाबेस जो है वो हर स्टेट को अपना अपडेट करने की ज़रूरत है, हर स्टेट को ये मेंटेन करने की ज़रूरत है कि भैया उनके यहाँ पे कितने ऐसे कॉमर्शियल व्हीकल्स हैं जो एट ईयर प्लस हैं, कितने ऐसे प्राइवेट व्हीकल्स हैं जो फिफ्टीन ईयर प्लस हैं, जिससे कि कल को जब ये स्कीम इंप्लीमेंट हो तब इसको जो डेटाबेस रहे उस समय तक तैयार रहे और उस स्कीम को इम्प्लीमेंट करते समय यहाँ पे सरकारों के पास एक आप कह सकते हो पूरा डेटा हो कि भाई ये ये चीज़ें हैं, यहाँ यहाँ पे ऐसे ऐसे लोगों के पास ये ये व्हीकल्स की इतने इतने समय हो चुका है, ठीक है। इसके बाद देखो राइटर जो हैं वो ये बोलते हैं कि इस तरीके का डेटा अगर सरकार मेंटेन करेगी, अपडेट करेगी, अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट मेंटेन करेगी तो फ्यूचर में ये बेनिफिट करेगा इन स्क्रैपेज पॉलिसी। स्क्रैपेज पॉलिसी मतलब इसी का यहाँ पे राइटर जो हैं वो बात कर रहे हैं। तो this is it guys, this is our article. Last में राइटर ये बोलते हैं कि भैया इन दी एंड हमें चाहिए तो देश को साफ सुथरा, और ये जो नई पॉलिसी है काइंड ऑफ एक अच्छा कदम है इस डायरेक्शन में, इसको अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाए, अच्छे से लागू किया जाए, उसके बाद अपने आप ही चीज़ें जो हैं वो बेटर हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल के ऊपर, pursuing national interest at the United Nation high table. आज देखो एडिटोरियल्स तो आए हैं, एडिटोरियल्स में एक भी जो कल दिल्ली में हुआ उस पर आया नहीं है। कल हम देख सकते हैं कि कल फ्लड आ जाएगी उन एडिटोरियल्स के ऊपर, तो कल के पेपर में ऐसा देखा जा सकता है। ऑल्दो वो हमारे लिए इतना रिलेवेंट नहीं होगा एडिटोरियल वाले पर्सपेक्टिव से, बट कल आएंगे, क्योंकि आज क्या हुआ एडिटोरियल थोड़ा पहले लिख गया होगा या पहले डिसाइड हो गया होगा पब्लिश करना है, और दिन में इंसिडेंट घटा था, तो दुर्भाग्यपूर्ण घटना जो कल दिल्ली में हुई है, तो उस पर हमें कल एडिटोरियल्स दिखेंगे। Although that will not be that much relevant for us, but ऐसे ही मैंने ये एक गेस किया आज, मतलब मैंने आज न्यूज़पेपर देख रहा था तो मुझे आज सुबह ऐसा लग रहा था कि आज एडिटोरियल्स तो वही आएंगे यार, मतलब हम लोगों के लिए इतना रिलेवेंट नहीं रहेगा, बट आज एडिटोरियल्स अच्छे आए हैं और कल प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि इस प्रोटेस्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एडिटोरियल्स देखने को मिले। चलिए अगले आगे बढ़ते हैं, pursuing national interest at the United Nation high table. इस पे मैं जाऊं उससे पहले थोड़ा सा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में हम चर्चा करते हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, किसकी है जल्दी बताओ। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है it's an part of it's part of United Nation, ठीक है। जो पांच ऑर्गन्स हैं यूनाइटेड नेशंस के, उसमें से एक पार्ट ये भी है, एक ऑर्गन ये भी है। पांच ऑर्गन कौन कौन से हैं? एक है जनरल असेंबली, एक है ट्रस्टशिप काउंसिल, एक है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, एक है international court of justice and then secretariat, ठीक है।
तो ये जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली यही पहला वाला था, यूनाइटेड नेशन चार्टर 1945 के अकॉर्डिंग जो है इसको बनाया गया है। One of the six principal organ of the United Nation है, ठीक है। और to work to maintain international peace and security की यहाँ पे बात हो रही है। इसका पर्पस क्या है, तो हमने वो भी देखा कि इसका पर्पस क्या है। इसका पर्पस है to maintain international peace and security. Total member United Nation Security Council में कितने होते हैं गाइस? 15 होते हैं, ठीक है। पी फाइव प्लस वन एक टर्म हम यूज कर रहे थे ईरान न्यूक्लियर डील में, उसमें जो ये पी फाइव थे ना वो यूएनएससी के ही 5 परमानेंट मेंबर्स थे। कौन कौन होते हैं ये? ये United States, Russia, France, China and UK. क्या बोला मैंने? China, Russia, France, UK and US, ठीक है। ये आपके पी फाइव नेशंस हैं, परमानेंट 5 मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के। टोटल मेंबर्स होते हैं 15, जिसमें 5 आपके परमानेंट हो गए, 10 आपके नॉन परमानेंट हो गए। जो नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं इनकी तख्ता जो है वो समय समय पे चेंज होता रहता है इन 2 इयर्स, ठीक है। इनका टेन्योर कितना होता है? परमानेंट वाले तो फिक्स हैं भाई, जो नॉन परमानेंट वाले जो 10 हैं उनका जो दो-दो साल पे टेन्योर जो है वो चेंज होता रहता है। हर मेंबर, हर मेंबर के पास एक वोट होता है, बट अगर ये जो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं ये किसी भी चीज़ पे अपनी वीटो पावर का यूज़ करके मना कर दें कि भाई हमें खुश नहीं लग रहा है, इसमें से कोई एक भी कर दे तो भी सारी चीज़ वहीं की वहीं रुक जाएगी, ठीक है। जो प्रेसिडेंसी है इस, अ, असेंबली की वो भी रोटेट होती है हर month among its 15 members. Headquarter जो है इसका वो कहाँ है? न्यूयॉर्क में, ठीक है। तो I think we got the sufficient information regarding United Nation Security Council. Now come to the editorial part. यहाँ पे देखो एडिटोरियल क्या कहने की कोशिश कर रहा है वो देखने की कोशिश करते हैं। Pursuing national interest at the United Nation high table. देखो ये राइटर जो हैं वो इस आर्टिकल में क्या कहेंगे, मैं इसको समराइज करूंगा। इसमें ऐसे बहुत हमारे मतलब उसका ऐसा कोई ऐसा नहीं है जो हमारे बहुत एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट है। कुछ पॉइंट्स आर वेरी गुड, तो वो हम डिस्कस करते हैं। देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत का जो टेन्योर है वो 2021 से 22 का है। राइटर ये बोलते हैं हम नॉन परमानेंट मेंबर बने हैं इस बार, जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स थे उसमें से एक अपना इंडिया भी है। राइटर एक बात बोलते हैं, बहुत ही ऑनेस्ट रिव्यू रखते हैं, वो ये कहते हैं कि देखो भारत जो है वो परमानेंट मेंबरशिप की डिमांड कर रहा है। भारत क्या कहता है कि पी फाइव की जगह पी सिक्स कर दो और फिर आपको 10 नॉन परमानेंट रखने हैं तो रख दो भैया, हमको भी परमानेंट मेंबर बनाओ। ऑल्दो अपने पास परमानेंट मेंबर बनने का अपॉर्चुनिटी एक समय थी जब नेहरू जी हमारे हेड हुआ करते थे, तो नेहरू जी से जब पूछा गया तब इन्होंने भैया कहा नहीं भाई चाइना डिजर्व करता है, हम डिजर्व नहीं करते, हम जब डिजर्व करेंगे तब आप हमें दीजिएगा। और फिर भैया हमारे हाथ से जो ये परमानेंट 5 में एक पोजीशन जो है वो हाथ से छिन गई। अभी बात करते हैं इसकी कि इंडिया राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भारत जो है समय समय पे डिमांड करता है कि हमें परमानेंट मेंबर बनाओ, ठीक है। तो मुद्दा यहाँ पे ये आ जाता है, राइटर ये बोलते हैं कि भैया परमानेंट मेंबर तो अभी जल्दी में तो लगेगा नहीं, मतलब लग नहीं रहा है और ऐसा पॉसिबल भी नहीं है प्रैक्टिकली कि आपको अगले 1 2 3 4 साल के अंदर परमानेंट मेंबर बना दिया जाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का।
तो राइटर ये बोलते हैं कि आपके पास अभी जो आया है, जो नॉन परमानेंट मेंबर की ये सीट आई है, आप इसको फुली यूटिलाइज करिए। आप इन दो सालों में अपनी जो इंडिया की पहुंच है वो पूरे विश्व के सामने दिखाइए। आप अपने ओपिनियंस को वहाँ पे अच्छे से रखिए, आप वहाँ पे अपना डोमिनेंस क्रिएट करिए, जिससे कि फ्यूचर में आपको सोचा जाए कि भैया आपको नॉन परमानेंट मेंबर बना दिया जाएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे समझ नहीं पा रहे होंगे कि सर परमानेंट मेंबर बनने का फ़ायदा क्या है। तो भाई नाम से समझ में आ रहा है ना, वो चेंज नहीं होंगे, परमानेंट मेंबर फिक्स हैं, नॉन परमानेंट मेंबर इंडिया आज है कल नहीं होगा, ठीक है। दूसरा, परमानेंट मेंबर के पास वीटो पावर है, जैसे कि चाइना जो है, हम जब भी टेररिस्ट को डेजिग्नेट करने की कोशिश करते थे यूनाइटेड नेशन से, तब होता क्या था, चाइना वीटो पावर का यूज़ करके हर बार रोक दे रहा था, यही हो रहा था ना। तो यही चीज़ें जो हैं वो वीटो पावर के साथ बहुत एडवांटेज लेके आएंगी अगर इंडिया भी परमानेंट मेंबर बन जाता है। तो राइटर यहाँ पे बोलते ये हैं कि देखो भाई आपका साथ अब जो आपके पास है आप इस पे फोकस करिए। राइटर ने दो तीन पर्सपेक्टिव में इन बातों को बोला है, जैसे पहला कि चाइना फैक्टर, चाइना जो है उससे आपकी बन नहीं रही है, आपके बॉर्डर पे प्रॉब्लम्स हो रही हैं, आप इस बात को वहाँ पे रखिए, आप इन बातों को घुमा फिरा के बताइए कि चाइना किस तरीके से बॉर्डर पे जो गलत चीज़ों का यूज़ कर रहा है, किस तरीके से गलत गतिविधियों का यूज़ कर रहा है। आप टेररिज्म पे फोकस करिए। देखो इंडिया जो है पाकिस्तान के अगेंस्ट में इतनी अलग अलग प्लेटफॉर्म्स में टेररिज्म के अगेंस्ट में बोलता है तो उसका कहीं ना कहीं फ़ायदा भी मिलता है। एग्जाम्पल है F A T F, F A T F की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान तो गया ही था, याद होगा आपको। तो कैसे गया था? क्योंकि इंडिया ने भी कहीं ना कहीं समय समय पे इसका बहुत अपोज किया है कि पाकिस्तान जो है टेररिज्म को प्रमोट करता है। तो ये सारी बातें जो हैं वो राइटर यहाँ पे कहते हैं कि भैया जो थाली में है अभी उसको खाओ, जो नहीं है उसके बारे में मत सोचो, और थाली में जितनी चीज़ें हैं उसको इतना अच्छे से खा लो कि फ्यूचर में लोग आपको और खाना देने के लिए सोचे ना। बात आपको समझ में आ गई होगी, शॉर्ट वर्ड में मैंने आपको ये बात कह दी है, ठीक है। बढ़े आगे, चलिए। Routes to government private thought partnership, ठीक है, ये क्या है? Routes to government private thought partnership, ये बहुत शानदार टाइटल है और आर्टिकल भी बहुत शानदार है। इसमें एक बात आप समझना, यहाँ पे ये टाइटल पढ़ने में आधे लोग समझ नहीं पाएंगे कि क्या बात कहना चाह रहा है ये आर्टिकल। ये article routes to government private thought partnership की बात कर रहा है, यहाँ पे गवर्नमेंट प्राइवेट पार्टनरशिप की बात नहीं हो रही है। क्या बात हो रही है? ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट प्राइवेट थॉट की यहाँ पे बात हो रही है और आपको ये समझना होगा कि इसका मतलब क्या है। देखो मैं पहले इस आर्टिकल को डिटेल में हम चलेंगे, समझेंगे, बट बेसिकली पहले थोड़ा सा आइडिया ले लो कि ये आर्टिकल जो है ये किस चीज़ के बारे में बात करता है। एक्चुअली ये आर्टिकल ये बात कर रहा है कि आज की डेट में सरकार जो है ऐसा नहीं है कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स का लाभ नहीं उठा रही है। देखो ऑफकोर्स कभी-कभी क्या होता है ना कि जो हमारे सिविल सर्वेंट्स हैं बहुत ज़्यादा ओवरबर्डन होते हैं और पॉलिसी मेकिंग में उनको इतना यूज़ मतलब और भी इतने काम होते हैं तो वो उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते, रिसर्च नहीं कर पाते हैं, और विभिन्न विभिन्न फील्ड के फिर एक्सपर्ट्स को इंक्लूड किया जाता है।
जो प्राइवेट पर्सन्स होते हैं कि भैया आओ आप इस पर हेल्प करो, ये करो वो करो। तो राइटर यहाँ पे एक बात उठाते हैं, ये राइटर ये बात उठाएंगे कि भैया आप प्राइवेट इंडिविजुअल्स को रिक्रूट मत करो, उनसे मैन पावर मत लो, आप उनके थॉट्स को उनसे मांगो, काम आप ही करो लेकिन आप उनसे थॉट की पार्टनरशिप करो इंस्टेड ऑफ किसी बंदे को हायर करने की जगह। अभी डिटेल में आएंगे तो आपको और समझ में आएगा कि आर्टिकल क्या कहने की कोशिश कर रहा है। देखो, ministry of skill development and entrepreneurship ने लॉन्च किया है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। यहीं पे एक प्री का क्वेश्चन आपका बन जाता है कि भैया ये P M K V Y जो है ये किस मिनिस्ट्री के अंडर वर्क कर रही है? तो ministry of skill development and entrepreneurship. प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना नाम से ही समझ में आ रहा है कि स्किल डेवलपमेंट के लिए ये स्कीम चलाई जा रही है। अब इसका 3.0 करके जो फेज़ है, थर्ड फेज़ जो है, उसको इनिशिएट करने की बात करी जा रही है और दो हज़ार पंद्रह में ये लॉन्च हुई थी, बट उसी को आगे बढ़ाते हुए यहाँ पे बात ये किया जा रहा है कि जो 3.0 है, ये जो अभी इसका थर्ड संस्करण इसको स्टार्ट करने की बात कर रहे हैं, इसको दो फेज में किया जाएगा। पहला 2020 से 21 फिस्कल ईयर में और दूसरा जो है 2021 से 2026 फिस्कल ईयर में, ठीक है। इसके बाद देखो राइटर जो है वो आते हैं कि भैया गवर्नमेंट जो है उसके पास कहीं ना कहीं कैपेसिटी की कमी है in the in the section of knowledge and resource of private individuals to forge thought partnership. जैसे मान लो कोई स्कीम बनाई जा रही है, कोई कानून मतलब कुछ गवर्नमेंट द्वारा कोई पॉलिसी बनाई जा रही है, तो यहाँ पे देखा क्या जाता है कि गवर्नमेंट के पास काफ़ी समय ऐसा देखने को मिलता है कि रिसोर्सेज की कमी है, जानकारों की कमी है। तब गवर्नमेंट क्या करती है, उस काम को करने के लिए प्राइवेट इंडिविजुअल्स को हायर कर लेती है, उनसे वो काम कराती है। तो यहाँ पे राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भैया आप प्राइवेट इंडिविजुअल्स को हायर मत करिए, आप थॉट पार्टनरशिप करिए, आप उनके थॉट्स को उनसे मांगिए, आप उनके थॉट्स को इंक्लूड करिए, उनके थॉट्स को इनकलकुलेट करिए और मैन पावर का मत हायर करिए। जैसे अभी क्या हो रहा है ना कि एक गलत धारणा बन चुकी है कि प्राइवेट एक्सपर्टीज का लेने का मतलब है कि उनको मैन पावर की तरह लो, बट उनके मैन पावर की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको उनके एक्सपर्टीज की ज़रूरत है, आपको उनके थॉट प्रोसेस की ज़रूरत है कि किस चीज़ को किस तरीके से करना है। अब राइटर फिर देखो बाद में बोलते हैं कि इन सब चीज़ों में जो एक समस्या है वो है फंडिंग की। देखो रुपए पैसे की कमी है, इसकी वजह से ये चीज़ इतनी बेटरली इतनी बेटर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हो पाती है एंड एसेट्रा एसेट्रा वो यहाँ पे लिखते हैं। लास्ट में राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भैया पब्लिक का इंटरेस्ट तो यही है, सर जनता का भला ही है अगर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होगी और ये पार्टनरशिप थॉट पार्टनरशिप होगी जिसमें प्राइवेट इंडिविजुअल्स जो हैं वो अपने विचारों को सरकार तक पहुंचाएंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट एक्सपर्टीज़ हैं उनकी जिस जिस फील्ड में उस उस फील्ड में जब भी सरकार को उनकी ज़रूरत होगी तो वो सरकार को अपनी नॉलेज शेयर करेंगे। और ये जो है ये हमारे कंट्री जो आज की डेट में बहुत सारी प्रॉब्लम फेस कर रही है वो उसको कहीं ना कहीं सॉल्व करने में मदद करेगी। इसका मैं आपको एक एग्जांपल दे दूं कि कैसे ये समझना, क्या करने की बात करें। जैसे सिविल सर्वेंट्स ही तो देखो पॉलिसी मेकिंग करते हैं, बाद में ब्यूरोक्रेट्स जो हैं सेक्रेटरीज में जाके यही तो बनते हैं।
तो देखो civil servant of course they are expert, they are इतना एग्जाम क्वालिफाई करके जाते हैं, बट क्या वो किसी एक चीज़ के एक्सपर्ट होते हैं? मान लो भैया वुमेन्स के ऊपर कोई स्कीम लानी है, कोई पॉलिसी लानी है, अब ठीक है सिविल सर्वेंट्स ने बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन क्या वो इतनी एक्सपर्टीज रखते हैं कि बिल्कुल उनको पता है कि महिलाओं की क्या दिक्कत है, क्या समस्याएँ हैं, किस तरीके की चीज़ें उनको फ़ायदेमंद कर सकती हैं, या इस स्कीम के अंदर क्या ऐसे रिफॉर्म्स लाए जाएँ जो महिलाओं को फ़ायदेमंद हो। तो ऐसे सिचुएशन में सरकार को क्या करना चाहिए कि जो इस फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं उनके थॉट्स को इनकलकेट करें और इसके लिए इनके और इनके बीच में पार्टनरशिप हो। This is what this article is all about. I think I have got myself clear again. ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो बढ़े आगे। तो आज का फ्रंट पेज कुछ इस तरीके से है। इधर है अनुष्का शर्मा, इधर Unacademy की समिट होने वाली है 2.0, भैया अटेंड कर लेना, तुम लोगों के लिए यह है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। काफ़ी सारे स्पीकर्स जो हैं वो अपने विचार आपके साथ शेयर करेंगे, कैसे आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। जी हाँ, ये वही समिट है जिसमें लास्ट टाइम किरण बेदी जी और इन सब ने काफ़ी सारी अच्छी अच्छी बातें बोली थी, तो इस बार फिर होगा और इस बार मिस मत करिएगा। यहाँ पे ये देखो बड़ा दर्दनाक एक इंसिडेंट कल हुआ है दिल्ली के अंदर, और tractor rallies turn violent as farmers enter capital. अब ये डिस्कशन अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो बिल्कुल ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन देश दुनिया में जो भी चीज़ें हैं थोड़ा बहुत तो देखना पड़ता है। तो यहाँ पे देखने को कल, अ, काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें मिली, काफ़ी बड़े हिंसक जो, अ, चित्र थे वो टीवी स्क्रीन्स पे कल देखने को हम सभी को मिले, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। और अनार्की जो है वो कहीं किसी को कभी नहीं ले जाती है। जिस तरीके का ये इंसिडेंट हुआ, काफ़ी ज़्यादा पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान हुआ। आपने ऐसे वीडियोस देखे हैं जिसमें, अ, वॉयलेंट हुए हैं जो लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे थे, और आपने ऐसे देखा कि ट्रैक्टर्स के थ्रू जो रोड ट्रांस, जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन था उसको हार्म किया गया। सब चीज़ों का एक ही सारे कि सब जो नुकसान हुआ है या आपके हमारे पैसे का ही हुआ है। अ, जिन्होंने भी ये किया है उन्होंने अपने ही टैक्स का जो टैक्स पे करते हैं उसी का नुकसान किया है, और काफ़ी खतरनाक सिचुएशन कल जो है वो देखने को मिली थी। पैरामिलिट्री फोर्सेस डिप्लॉय करी गई थी और ये एक बहुत दर्दनाक इंसिडेंट होता है। देखो जब भी आपके अपने ही कंट्री में आपको पैरामिलिट्री फोर्सेस लगानी पड़ जाती है तो वो दिखाता है कि कितना खतरनाक ये, अ, मामला जो है वो बढ़ गया है। और कल हमारे देश का गणतंत्र दिवस था, रिपब्लिक डे था, पूरे विश्व की नज़र हमारे ऊपर थी, उसी में ये इंसिडेंट हुआ। तो अब जो भी है let's see कि क्या जांच में आता है कि कौन इसके पीछे उत्तरदायी है एंड क्या-क्या चीज़ें हैं ये देखने को मिली। ये रेड फोर्ट वाला भी एक इंसिडेंट हुआ, इसमें भी लोगों के अपने अलग-अलग ओपिनियन आ रहे हैं कि फ्लैग लगाया था, नहीं लगाया था, डिसरिस्पेक्ट हुआ कि नहीं हुआ, and I don't want to comment on it, but जो भी था चीज़ें ठीक नहीं थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। AMU buries time capsule to mark its centenary year. देखो ये क्या है, ऐसे तो कोई न्यूज़ अपने यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ठीक है, टाइम कैप्सूल क्या है थोड़ा समझ लो भाई। देखो ऐसे एक हाईली खतरनाक मेटल्स के अंदर जो है वो काफ़ी सारी चीज़ें लिख के डाली जाती हैं। क्यों डाली जाती हैं कि मान लो भैया कल को पूरा विश्व ख़त्म हो गया, पृथ्वी नष्ट हो गई, फिर से नया जन्म हुआ, नए लोग आए, फिर किसी ने ज़मीन खोदी, तो जैसे आज हम हड़प्पा सिविलाइजेशन देखते हैं तो कल लोग हमारे बारे में पढ़ेंगे। तो this is what time capsule is all about. और एएमयू ने यही अपनी हिस्ट्री के बारे में टाइम कैप्सूल में लिख के बरी किया। ऐसे और भी बहुत सारे इंसिडेंट समय समय पे देखने को मिलते हैं, ठीक है भाई। वीडियो शेयर नहीं कर रहे हो तुम लोग, लाइक नहीं कर रहे हो, इतना तो कर दिया करो यार, अपना डिसलाइक कर दिया करो, इतना तो कर सकते हो ना। चलो इसके बाद क्या है, elephant calf rescued from well as well as, आप कहोगे सर एलिफेंट काफ लिखा हुआ और यहाँ तो पेंगोलिन की पिक्चर है, तो दोनों ही चीज़ यहाँ पर रेस्क्यू करी गई है। और ये घटना है आपकी कोलकाता की, जहाँ पे ये चीज़ देखने को मिली है। हम पेंगोलिन के इंसिडेंट समय समय पे पढ़ते रहते हैं, आपको पता है, मैंने आपको फिर बोल रहा हूँ पेंगोलिन बहुत न्यूज़ में रहता है, इसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। तो आप क्या जानकारी होनी चाहिए कि पेंगोलिन चोरी हो रहा है? नहीं, पेंगोलिन का जो आ, बारे में जो जानकारी होनी चाहिए वो मैंने पहले भी दी हुई है, लेकिन मैं स्टिल फिर से रिपीट कर रहा हूँ। पहले तो देखो दो टाइप के पेंगोलिन जो हैं वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं जो पाए जाते हैं। एक है इंडियन पेंगोलिन, दूसरा है चाइनीज़ पेंगोलिन। इंडियन पेंगोलिन जो है वो इंडिया के अंदर है और आप देख सकते हो इसको, ये बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका में भी पाया जाता है। चाइनीज़ पेंगोलिन जो है वो नाम से समझ में आ रहा है कि चाइना के पास ज़्यादा है, चाइना के आसपास के बॉर्डर पे ज़्यादा है, भूटान, नेपाल, ठीक है, इधर ज़्यादा पाया जाता है। पेंगोलिन को थ्रेट क्यों है? तो देखो इनको थ्रेट इसलिए कि इनकी हंटिंग करी जाती है, पोचिंग करी जाती है, इनके जो शरीर, अब इनके स्किन या फिर इनके I think if I am not wrong, इनके मीट का जो यूज़ है वो मेडिसिन में किया जाता है। एज वेल एज जो पेंगोलिन का ये शेल होता है, लोग बताते हैं, अब आपने तो कभी देखा नहीं है कि अगर ये गोल ऐसे गोल होकर बैठ जाता है तो आप इसके ऊपर हथौड़ा भी मारोगे तो टूटता नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा इसका काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनल ट्रेड होता है चाइना, वियतनाम एक्सेट्रा एक्सेट्रा पे। इसके बाद इसका प्रोटेक्शन स्टेटस, जब भी किसी जानवर के बारे में पढ़ना है उसका प्रोटेक्शन स्टेटस जरूर पढ़ना है। यूपीएससी इस चीज़ के ऊपर पास्ट में फोकस करती हुई पाई गई है। तो आईयूसीएन में रेड लिस्ट में आता है ये, ठीक है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर इंडियन पेंगोलिन जो है वो इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। चाइनीज पेंगोलिन जो है आपका गाइस ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, ठीक है, क्लियर हुई बात। इसके अलावा schedule first part first of wild life protection act 1972 में भी इसके एंट्री जो है वो है। एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ, पेंगोलिन जो है आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर इंडियन पेंगोलिन इंडेंजर कैटेगरी में है, Chinese pangolin critically endangered category में है। ज़्यादा खतरनाक पोजीशन में इसका मतलब चाइनीज पेंगोलिन है जिसकी ज़्यादा खस्ती हालत है।
Wild life protection act 1972 के शेड्यूल फर्स्ट पार्ट फर्स्ट में भी आपको इसकी एंट्री मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद Gehlot government brings M sand policy for construction work. देखो मैं आपको एक बहुत छोटा सा पॉइंट बोलना चाहूँगा और अगर समझदार हो गए तो समझ में आएगा। It's not necessary to read a news, पूरा कहानी, बैकग्राउंड, ये वो सब कुछ पढ़ना। मैं आपको ये अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मे बी आपका ओपिनियन इस पर डिफर कर सकता है। देखो मैंने देखा है बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे आप ये न्यूज़ पढ़ेंगे, ठीक है, तो अब इस न्यूज़ पे भी पूरी कहानी बता, मतलब पढ़ने लग जाओगे, पूरी कहानी तीस मिनट की समझ लोगे, बैकग्राउंड समझ लोगे, ठीक है। मतलब if I know about this thing तो मैं आपको यहाँ पे इसको पचास पाँच डायमेंशन से कवर करके बता सकता हूँ। मैं पूरा एक घंटे का लेक्चर आपको इस पर ले सकता हूँ। सिर्फ इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे ये पेंगोलिन वाला ही ले लो या फिर ये ले लो, बट क्या हमें ये करना चाहिए? हमें ये नहीं करना चाहिए। आप लोग करंट अफेयर पढ़ते हो, आप लोगों को एक दिन का करंट अफेयर एग्जाम में याद नहीं करना है, आपको पूरे साल का करंट अफेयर याद करना है, एक साल से ज़्यादा करंट अफेयर याद करना है। You should read only what is relevant for you on that day. आप ये मत सोचो कि मुझे पास्ट में इससे रिलेटेड क्या पढ़ना था, मुझे प्रेजेंट में क्या पढ़ना था। मतलब ऑफकोर्स बैकग्राउंड एंड ये वो अलग चीज़ है, लेकिन जैसे अब ये है तो अब भाई इसी से आप रिलेट करें, कोई और न्यूज़ पढ़े जा रहे हो, कोई और न्यूज़ पढ़े जा रहे हो, तो ये तरीका बहुत गलत है। मतलब ठीक है वो न्यूज़ में भी इंपॉर्टेंट हो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन आज के अखबार के साथ आप क्यों पढ़ रहे हो उसे भाई, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो? वो फिर आएगी न्यूज़, रिपीट होगी, या फिर आपने पहले जब मैगजीन्स पढ़ी होंगी वहाँ मिल जाएंगी। तो ये जो तरीका है ना कि डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे आप यही सब करे जा रहे हो, ये मत किया करो, कोई मतलब नहीं है, आप अपना टाइम जो है वो वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। This is my view about this. आपका चेंज हो सकता है, लेकिन मेरा जो कहना है कि न्यूज़पेपर को उतना ही समय दो जितना उस दिन का न्यूज़पेपर डिजर्व करता हो, ना कि इतना कि भाई आपका मन कर रहा है कि मुझे इससे ये रिलेट करना है, मुझे ये रिलेट करना है। एज ए टीचर जैसे मैं अपनी बात बताऊं तो मैं अभी आपको इसी टॉपिक्स के ऊपर कम से कम दस चीज़ें बता दूं। अब जैसे मैंने आईयूसीएन रेड लिस्ट बताई, अब मैं पांच जानवर का खोल के आपको रेड लिस्ट ही बताता रहूं, बट क्या वो of course that can be important, but क्या वो अभी रिलेवेंट है? हम अभी तो न्यूज़पेपर एनालिसिस कर रहे हैं ना, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं ना। तो यही मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग जब खुद भी पढ़ा करें तो इधर उधर मत भटका करिए, सीधे चला करिए, है ना। वो कहावत है कि इधर उधर भटक जाता हूँ मैं, तो मत भटकिएगा नहीं, ठीक है। ये बात समझो। मैं आप लोगों को क्यों बोल रहा हूँ कि बहुत सारे लोग आप में से ये चीज़ कर रहे हैं और जो कि बिल्कुल सही नहीं है। अब देखो गवर्नमेंट ने, राजस्थान गवर्नमेंट का ये है, एक तो माइनिंग को रोकने के लिए 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पे जो बजरी है और ये सब चीज़ें वो निकली जाती थी, जो रिवर बेड सैंड जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में, बजरी को इंग्लिश में बोलते हैं रिवर बेड सैंड, बजरी का यूज़ कंस्ट्रक्शन वर्क्स में होता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर इलीगल माइनिंग के ऊपर बैन लगा दिया था 2017 में राजस्थान के ऊपर, और उसके बाद से यहाँ पे डिमांड काफ़ी है बजरी की, इस तरीके के मटेरियल की, लेकिन जो है कुछ डिमांड ज़्यादा है लेकिन सप्लाई पूर्ति नहीं हो पा रही थी, जिसके चलते हुए मैन्युफैक्चर्ड सैंड जो है वो यहाँ पे बनाने की घोषणा कर दी गई है। मतलब बनाने का मतलब इसको इंडस्ट्री स्टेटस दे दिया गया है कि इस फील्ड में जो है लोग अपना इन्वेस्टमेंट करें, लोग इस फील्ड में काम करें और अब डिपेंडेंट जो है फिर वो रिवर बेड सैंड पे ना रहना पड़े लोगों को। तो it can be a game changer और ये राजस्थान में ये न्यूज़ आई थी, ठीक है। Trump impeachment goes to Senate. अब ये वाला आर्टिकल हमने देखो पहले भी पढ़ा हुआ है, लेकिन ठीक है अपन जल्दी से एक बार रिपीट करते हैं। देखो यूएस में इंपीचमेंट कैसे होता है, वहां पे एक होता है सेनेट, एक होता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, है ना। जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स होता है वो वहाँ का लोअर हाउस होता है, सेनेट जो होता है वो वहाँ का अपर हाउस होता है। यूएस में कोई प्रेसिडेंट को इम्पीच करने का जो राइट है वो सिर्फ और सिर्फ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास होता है, वहाँ के लोअर हाउस के पास होता है। जब वहाँ का लोअर हाउस किसी बंदे को इम्पीच कर देता है तब मैटर जाता है वहाँ की सेनेट में। वहाँ की सेनेट इस मैटर को एज ए कोर्ट की तरह सुनती है। इस समय जब इम्पीचमेंट के बाद जब रिमूवल की बात होती है प्रेसिडेंट के, तो वहाँ पे सेनेट को प्रिसाइड करते हैं वहाँ के सुप्रीम कोर्ट के जज, और वो दोनों तरफ से एविडेंस लेते हैं, दोनों पार्टियों से एविडेंस लेते हैं। फिर होता वोटिंग ही है, जैसे पार्लियामेंट में होती है वैसी वोटिंग ही होती है, बट बस कहने के लिए एज ए कोर्ट की तरह फंक्शन करते हैं। और अगर फिर यहाँ पे इनके अगेंस्ट में वोट चला जाता है तो ट्रम्प साहब के ऊपर एक रिमूवल टाइप का जो वो क्लेम था वो ऐसा हो जाएगा। पर ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। पहले भी इनके ऊपर ये इम्पीचमेंट का प्रोसेस स्टार्ट किया गया था, और वैसे भी अब तो बाइडन साहब जो हैं वो वहाँ पे लीड कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पर अभी मुद्दा जो है वो ये है आपका कि इम्पीचमेंट ये हमने जाना समझा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करी। थोड़ा सा इसमें और एक दो चीज़ जानो कि इंडिया से इसका क्या डिफरेंस है। तो देखो इंडिया में हमारा जो प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट है वो लोअर हाउस में भी इनिशिएट किया जा सकता है, अपर हाउस में भी इनिशिएट किया जा सकता है। बट हमने यूएस में क्या देखा कि सिर्फ और सिर्फ लोअर हाउस में इनिशिएट होगा, उसके बाद ही मैटर अपर हाउस में जाएगा, ठीक है। दूसरा, हमारे यहाँ कोई कोर्ट वोर्ट की तरह फंक्शन नहीं होता है भैया, लोकसभा अपनी तरह करेगा, राज्यसभा अपनी तरह करेगा। तो ये भैया अब दो बेसिक चार डिफरेंस थे यूएस एंड इंडिया इम्पीचमेंट के बारे में। तो I hope you got clear about this, कि आपको समझ में आ गया होगा। ये बात ध्यान रखिएगा, वहाँ का जो लोअर हाउस है that is house of representatives, वहाँ का जो अपर हाउस है that is senate, and जो और जो सिर्फ इम्पीचमेंट की पावर होती है वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास होती है, और जो रिमूवल की पावर होती है वो सेनेट के पास होती है। इसको याद करने का एक तरीका होता है, सेनेट के सामने आप लिख देना सोल पावर टू रिमूव, और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के सामने लिख देना सोल पावर टू इम्पीच।
ठीक है, दैट, uh, आई थिंक ये जो है आप लोगों के, uh, बात जो है दिमाग में आ गई होगी। Yes, it is important for CDS exam also. You can give any exam after getting, uh, after watching this analysis. कोई सा भी एग्जाम आप दे रहे हो, ऑफकोर्स यूपीएससी का हम पर्सपेक्टिव से करते हैं, लेकिन देखो मैं आपको फिर एक बहुत, मैं चीज़ों का एग्जाम्पल से बताता हूँ भाई। देखो ये भाई एक पानी का गिलास मान लो, ठीक है। अब ये पानी का गिलास इतना भर सकता है, यूपीएससी के जीके का लेवल यहाँ तक है, है ना, इससे ऊपर किसी के जीके का लेवल है, मतलब जीएस जो आप बोलते हो दूसरे एग्जाम की दृष्टि में इसको जीके बोला जाता है। तो यूपीएससी के एग्जाम के लेवल का जनरल नॉलेज जो है या करंट अफेयर जो है वो किसी एग्जाम में पूछा जाता है? जवाब है नहीं। तो जब आप इतनी तैयारी करके रखोगे तो जब इतने इतने क्वेश्चन आएंगे छोटे लेवल के तो आप कर ही दोगे ना। बहुत सिंपल सी बात है यार, इसमें सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। चलो बढ़े आगे। As pandemic rages Italy PM Conte quits. ये हैं ग्यूसेपे कोंटे और इन्होंने क्विट कर दिया है। ये इटली के प्राइम मिनिस्टर हैं। इटली में जो हालत है बड़ी ख़राब है और अभी इटली के ने तो अपनी कंपनीज पे ये भी आरोप लगाया था, इटली थी या स्पेन थी अभी याद नहीं आ रहा मुझे, हम्म, देखना पड़ेगा कि भैया हमारे यहाँ की जो मेडिकल कंपनीज हैं इन्होंने अभी तक दवाई नहीं बनाई, वैक्सीन नहीं बना पा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद Sri Lanka thanks to India for vaccine. Sri Lanka ने इंडिया को वैक्सीन के लिए थैंक्स बोला है। हमको पता है कि कुछ कंट्रीज़ को हमने जो है अभी वैक्सीन एक्सपोर्ट किया है, उसमें से एक आपकी श्रीलंका भी थी, तो श्रीलंका ने इसके चलते हुए हमें थैंक्स बोला है। ये थोड़ा सा ऐसे डायरेक्टली आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपके दिमाग में आईआर बिल्ड करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल रिलेशन के लिए, क्योंकि आपको पता है कि कहीं ना कहीं गोटाबाई ब्रदर्स जो हैं वो चाइना के फेवर हैं। पहले भी इन्होंने जो पिछले अपने टेन्योर में जो, आ, गोवा, क्या नाम था उसका, हबनटोटा पोर्ट एंड एसेट्रा एसेट्रा बनवाया था, तो उस समय भी इन्होंने काफ़ी पैसा लिया था, चाइना की क्लोज हैं। वहीं इंडिया का इस तरीके का जेस्चर और उनका इस तरीके से रिप्लाई जो है काफ़ी अच्छी बात है इंडिया के लिए, ठीक है। और नेपाल में भी जल्द से जल्द पॉलिटिक्स सही हो, और अब लेट्स सी कि जो वहाँ पे नई सत्ता आती है तो क्या पता देखो वो हमारे फेवर में आ जाए और फिर जो है चीज़ें जो हैं इंडिया और नेपाल के रिलेशन भी और अच्छे टाइज पे जाएं। इंडिया अफगानिस्तान के रिलेशन तो अच्छे चल ही रहे हैं। अब जैसे यही मैं बता रहा हूँ आपको, है ना, ये मैं आपके साथ क्या कर रहा हूँ, मतलब ठीक है थोड़ा बहुत बता दूँ सही है, लेकिन अब मैं आपको पूरा इंडिया अफगानिस्तान का रिलेशन यहाँ पे डिटेल में बताने लग जाऊँ, इंडिया चाइना का बताने लग जाऊँ, इंडिया नेपाल का बताने लग जाऊँ, तो वो आज के न्यूज़पेपर के लिए आपके लिए रिलेवेंट नहीं है। और आपको भी एक बात समझनी होगी, करंट अफेयर को पर डे एक से डेढ़ घंटे से ज़्यादा मत दो। इससे ज़्यादा अगर आप एनालिसिस देख रहे हो ना टोटल किसी का भी मत देखो, मैं कह रहा हूँ मेरा नहीं देखना है मत देखो, जिसका भी देख रहे हो एक दो एनालिसिस से स्टिक करो बस, मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो, इससे ज़्यादा नहीं देखना है। पूरा दिन करंट अफेयर नहीं पढ़ना है, ऐसे पढ़ोगे भाई नहीं हो पाएगा। इतना समय कहाँ से लाते हो, और लोगों के पास तो नहीं बचता जो सीरियस एस्पिरेंट होते हैं, तो तुम लोग भी इस बात को समझो। तो यही मेरे कहने का मतलब है कि थोड़ा-थोड़ा चीज़ों को घुमाने को तो घूम ही जा सकती हैं, लेकिन अपने को उतना नहीं जाना है। जल्दी से इंडिया अफगानिस्तान की बात कर लेते हैं। देखो अफगानिस्तान में क्राइसिस चली रही है, हमारी सरकार से तो वहाँ की काफ़ी बनती है भाई, बड़ी इज्जत है, बड़ा अच्छा है, हमने काफ़ी कुछ बिल्ड किया हुआ है वहाँ पे, लेकिन अभी तालिबान वहाँ पे घूम सकती है सत्ता में, और तालिबान से इंडिया का जो कम्युनिकेशन है कोई खास है नहीं, ठीक है। तो this is it guys, this is हमारा आज का session. अब जल्दी से एक बार रिवाइज करते हैं आज हमने क्या-क्या पढ़ा, ठीक है। तो सबसे पहले हमने कुछ अच्छे एडिटोरियल्स देखे, जिसमें से टैक्सिंग क्लंकर्स अगर ये लागू हो जाता है तो दिल पे चोट तो पहुंचेगी, क्योंकि गाड़ी जो है हमारी हम लोगों को जल्द से जल्द बेचनी पड़ेंगी। और इसका एक जो साइड इफेक्ट आप कह सकते हो, साइड इफेक्ट नहीं बोलना चाहिए, side effect is not the right term, इसका जो एक रिपरकशन है वो ये कि जो गरीब आदमी होता है ना, देखो भाई वो आठ आठ नौ नौ साल के ऊपर लोन लेके गाड़ी लेता है, उसकी ईएमआई देता है, तो नौ दस साल में भाई लोन उसका ख़त्म होगा। ये मैं अपने मन से बड़ा बता रहा हूँ, ये मैंने सोचा था अभी नौ दस लाख, नौ दस साल में कहीं उसका मतलब बहुत मैक्सिमम पीरियड बोल दिया, मान लो चलो छः सात साल ही, तो छः सात साल में उसका लोन ख़त्म होगा, कॉमर्शियल व्हीकल को फिर आठ साल के ऊपर भाई फिर पैसे ज़्यादा देने पड़ जाएंगे। तो ये सब समस्या भी हैं। अब बाकी देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन in the end we all are moving towards a green society. हमें हमारे एनवायरनमेंट को बचाना है, तो हम इन चीज़ों को ऑफकोर्स शायद नज़रअंदाज करना होगा, और देश को स्वच्छ बनाने के लिए, विश्व को स्वच्छ बनाने के लिए इस तरीके के स्टेप में इंडल्ज तो होना ही होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद क्या है, pursuing national interest at the United Nation high table. ये बहुत इंपॉर्टेंट थी ये चीज़ें, देखो मेंस के लिए तो ठीक ही है, इसमें कुछ पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन ये जो है ना ये प्री के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी और हमने सारी यहाँ पे डिस्कस करी हैं। भूलिएगा नहीं, गलत नहीं करिएगा। पी फाइव प्लस वन क्या था, पी फाइव प्लस वन तो ईरान न्यूक्लियर डील याद आ जाती है बार बार मुझे। P five five permanent members कौन है हमने देखा, वन कौन था पी फाइव प्लस वन में, जर्मनी। ऑल उसका यहाँ इससे कोई लेना देना नहीं है, that is another issue. अब मैं आपको ईरान न्यूक्लियर डील यहाँ पढ़ाने लग जाऊँ तो मैं क्या कर रहा हूँ, टाइम पास कर रहा हूँ। मुझे टाइम पास आपके साथ नहीं करना चाहिए। Of course that is important for you, it can help you in exam, but क्या ये आज के न्यूज़पेपर में है? नहीं है, तो क्यों जाना उधर, उन गलियों में क्यों जाना, वो गलियाँ हमने छोड़ दी हैं, वो गलियाँ कल थी तो कल हमने पढ़ी थी, जब फिर आएगी तब फिर पढ़ेंगे। तो यही चीज़ आप लोग भी करिए, अपने आप को स्टक करिए। जैसे हॉर्स होता है ना, हॉर्स अपने यहाँ पे वो बांध लेता है, क्या बोलते हैं मुझे अब उसका टर्म नहीं याद आ रहा, पर हॉर्स के आंखों के दोनों तरफ यहाँ पे ऐसा कुछ लगा दिया जाता है कि वो उसके बाहर ना देख पाए। तो यूपीएससी की जर्नी में ना देखो, मैं तुम्हें एक बात बहुत ही स्पष्ट बताना चाहता हूँ, ये तुम्हारी रोड है, ठीक है। अब तुम इस रोड पे चलना तो यहाँ से शुरू कर देते हो, इसलिए तुम्हें मेंटर की जरूरत पड़ती है, और इसलिए हम कहते हैं Subscription लो, आइकॉनिक Subscription लो, और वहाँ पे कोड यूज़ करना MPS अगर चाहो तो। अभी एग्जाम्पल सुन लो, ये देखो भाई बंदा इधर से इधर चल रहा है, अब वो सड़क पे इधर आएगा तो ठीक है, इधर आएगा तो ठीक है, इधर आएगा तो भी ठीक है, इधर आएगा तो भी ठीक है, बीच में चले तो अच्छा है, लेकिन नहीं चल रहा तो भी कोई बात नहीं। लेकिन अब वो सड़क से अगर बाहर निकल जाएगा ना तो काम खत्म भाई, समझ रहे हो। तो वो आपने नहीं करना है, इस चीज़ को आप समझिए।
We are not here to show our knowledge to you, we are here to teach you what we can do, और जो हमारे हमें लगता है बेस्ट है और मेरे हिसाब से ये बेस्ट है आपके लिए, तो आप लोग भी इस चीज़ को इंप्लीमेंट करिए और कम से कम स्टिक करिए। कल एक लड़के ने क्वेश्चन पूछा था तो मैं, मेरे को मैसेज आया था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसके बारे में डिस्कस करूँ आप लोगों से। इसके बाद क्या है, गवर्नमेंट प्राइवेट थॉट पार्टनरशिप की बात हो रही है, ये समझिए, आपने समझ ही लिया है। फिर हमने देखा दिल्ली में जो एक दुखद इंसिडेंट हुआ है कल। फिर हमने देखा टाइम कैप्सूल एक कहानी है जिसके बारे में हमने जाना, टाइम कैप्सूल एक कॉन्सेप्ट है उसके बारे में हमने जाना। एलिफेंट काफ और इनको बचाया गया है, that is not important for us, of course that is very good खबर, बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट था पेंगोलिन के बारे में जानना, जो हमने जाना। एम सैंड वाली जो नई पॉलिसी आई है वो हमने देखा, क्यों लाया गया है हमने वो भी देखा। इसके बाद ट्रंप इम्पीचमेंट में हमने यूएस का इम्पीचमेंट देखा, इंडिया के प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट देखा, हमने देखा कंपेरिजन देखा। फिर हमने इटली की ये थोड़ा सा एक इंटरनेशनल अफेयर्स था ये देख लिया, हमने थोड़ा सा आईआर को समझने की कोशिश करी। And this is it guys, this is our हमारा आज का session. हमारा एक आंसर राइटिंग डिस्कशन करना रह गया है, तो I know I will discuss it some day. And आज का जो डे ड्रीम का क्वेश्चन है वो ये है, आज बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, आप लोग सभी लोगों के अपने अपने पॉलिटिकल ओपिनियंस होते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन वैसे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, बस कल वाले इंसिडेंट पे हम लोग आज का डे ड्रीम ले लेते हैं। तो what is your opinion about whatever whatever happened yesterday, और एज एन ias अगर आप सेक्रेटरी या कुछ भी होते और आपसे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी पूछते कि भाई क्या एक्शन लिया जाए, अब जितने फार्मर्स हैं जो बॉर्डर पे अभी कर रहे हैं उनके अगेंस्ट में एक्शन ले लें, क्योंकि आप ऐसे रिकॉग्नाइज करना तो पॉसिबल नहीं है, या क्या आपका यहाँ पे तरीका होता जिससे कि आप जो है इन चीज़ों को अब सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो दो क्वेश्चन मैं यहाँ पे पूछ रहा हूँ, आपको दो पार्ट्स में आंसर देना है। पहला तो ये कि जो ये हो चुका है अब इसके बाद आप लोग क्या करने का सुझाव देते, और दूसरा कि ये ना होता इसके लिए आप क्या करते या क्या बेटर कर सकते थे जो भी कल हुआ ये ना होता, प्रिपरेशन पहले से करके रखते, पता तो था ही ट्रैक्टर रैली एंड ऑल होने वाला है। तो let's see, आप दोनों दोनों ही जवाब आप लोगों को दीजिएगा, दोनों ही जवाब देने की कोशिश करिएगा और इस बात को समझिएगा जब फ्यूचर में ias बनोगे तो ऐसी सिचुएशन एक्चुअल में देखने को मिलेगी, तब आपका स्टेप लेना जो है बहुत जरूरी रहेगा। And this is it, this is हमारा आज का session. अब अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी समस्या हो तो आप मेरे से पूछिए। उससे पहले अगर आपने अभी तक Unacademy का Subscription नहीं लिया है and you are planning to take Unacademy Subscription, don't forget to use this code MPS, you will get 10% का discount. And also you can follow me on Unacademy. कोई बहुत लोग पूछ रहे हैं मेरी मॉडर्न हिस्ट्री क्लास कहाँ मिलेगी, देखो ये जो मेरी वीडियो है इसके नीचे ही डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डली हुई है, फॉलो मानवेंद्र ऑन Unacademy, उस लिंक पे क्लिक करो, Unacademy ऐप पे मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ पे फॉलो का बटन होगा, फॉलो कर लेना। वहाँ पे मेरी already M H one, M H two, M H three ऐसे करके एम एच इक्कीस तक क्लासेस पड़ी हुई हैं, आप उनको देखिए। मॉडर्न हिस्ट्री का वन स्टॉप सॉल्यूशन है, कोई पैसा नहीं देना है, कोई रुपये नहीं देने। अगर वो कुछ आपसे कोड मांगता है एंट्री के लिए तो MPS डाल दीजिएगा, पैसा नहीं लगेगा इसमें, ठीक है। और Subscription लेना है तो वहाँ भी आपको यही कोड यूज़ करना है। This is my Telegram ID, जहाँ से आप मेरे इस session के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, Unacademy Manvendra, ठीक है। चलिए तो अब बात करते हैं आप लोगों के आ, कोई भी डाउट हो तो हम देखेंगे, ठीक है।
स्वागत है आप सभी का Unacademy में। This is Manvendra Pratap Singh and let's start today's the Hindu news analysis. चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के न्यूज डिस्कशन की। जल्दी से एक बार थम्स अप कर दो कि मुझे ये पता पड़ जाए कि मेरी वॉइस जो है वो आप तक पहुंच रही है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है। और जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दो जिससे आपके और दोस्त लोग भी उठ जाएं, है ना। हम लोग इतने सुबह सुबह उठें तो दूसरों को बिना उठाए कैसे मानेंगे। तो ये दोनों काम आप जल्दी से करिए। मुझे बताइए कि मेरी वॉइस आप तक पहुंच रही है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है। And we will start our session, ठीक है। और डिजिटल बोर्ड जो है वो आज सही हो जाएगा, तो नेक्स्ट कल से जो क्लास लेंगे हम डिजिटल बोर्ड पे लेंगे। अभी कुछ टेक्निकल इश्यूज चल रहे हैं, मैंने आपको कल बताया था I think session में, तो उस डिजिटल बोर्ड के अंदर, इसलिए उस पर क्लास नहीं ले रहा हूँ। चलिए, और वैसे भी हमें पढ़ने से मतलब होना चाहिए तो पढ़ हम रहे हैं। जल्दी से वीडियो को शेयर कर दो भाई, कितना समय लगाओगे, इतना समय लगाओगे, इतनी बार बुलवाओगे। और थम्स अप कर दो, बता दो मेरी वॉइस पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है। तो I think मेरी वॉइस जो है वो पहुंच रही है, एवरीथिंग is fine. And इसी के साथ हम हमारे session को शुरुआत करते हैं। आज का हमारा जो session है वो स्टार्ट करेंगे हमारे आज के मोटिवेशन थॉट से। और बहुत ही शानदार बात यहाँ पे गाइज लिखी हुई है। ये बात यहाँ पे कहती है, if the plan does not work change the plan but never the goal. मतलब इससे शानदार बात सुबह सुबह हम लोग क्या पढ़ सकते हैं कि भाई होता क्या है ना कि देखो आप लोग preparation शुरू करते हो या फिर आप लोग कोई भी काम शुरू करते हो, हमें देखने को क्या मिलता है कि हम उस चीज़ को करते हैं बट कभी-कभी जिस तरीके से हम चाहते हैं उस तरीके से हमें रिजल्ट नहीं मिलता है। तो ठीक है भाई, रिजल्ट नहीं मिलता है तो हम लोग क्या करते हैं कि हम सोचते हैं कि हमने जो प्लान किया था वही गलत है, है ना। तो भाई कम से कम तीन चार ट्राई तो करो। ये लाइफ में हर चीज़ पे एप्लीकेबल होता है। आप लोग स्टूडेंट्स हैं तो मैं आप लोगों के लिए ये बोलूँगा कि ये आपके एग्जाम पे मतलब एप्लीकेबल होता है। आप कोई एग्जाम दोगे दो बार, तीन बार, चार बार यूपीएससी दे रहे हो, कम से कम यूपीएससी में तीन अटेम्प्ट तो लेके चलो कि भाई आपको आराम से देने हैं, ऑनेस्ट होके देने हैं। बहुत सारे लोग जो होते हैं वो बहुत इम्पेशेंट होते हैं, एक साल दिया नहीं हुआ, सोचते हैं कि भाई यूपीएससी अपने लिए नहीं है, छोड़ दो। पर भाई जिनके पाँच पाँच साल में सिलेक्शन हो रहे हैं, क्या फिर वो लोग अगर इम्पेशेंट होते तो क्या यूपीएससी में सेलेक्ट हो पाते? तो बहुत ही सिंपल बात है, आपकी लाइफ में ये हर स्टेप पे आप इसको इंप्लीमेंट कर सकते हो। If the plan does not work change the plan but never the goal. I hope I am clear, मेरी वॉइस और मेरी बात आप तक पहुंच चुकी होगी। गाइज अगर आपने अभी तक इंडिया का best learning platform Unacademy download नहीं किया है तो जाइए इसको डाउनलोड करिए। इंडिया के बेस्ट टीचर्स आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं एंड इनसे पढ़ने की अपॉर्चुनिटी को मत गंवाइएगा। बात करें Unacademy के Subscription की, तो आप Unacademy पे प्लस का Subscription ले सकते हैं, आप Unacademy पे आइकॉनिक का Subscription ले सकते हैं। What is the difference between plus and iconic? तो प्लस में देखो, आइकॉनिक में देखो, आपको दोनों में ही क्लासेस टीचर्स की देखने को मिलेगी। बट आइकॉनिक में क्या होगा कि अगर आपको समय समय पर लगता है कि भाई मुझे ये डाउट है, मुझे वो डाउट है, और आपको किसी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, सब्जेक्ट में कुछ प्रॉब्लम्स आती है तो उस सब्जेक्ट के एक्सपर्ट्स आपसे बात करेंगे। आप आंसर राइटिंग लिखोगे तो आपकी आंसर राइटिंग चेक करी जाएगी। तो ये तभी संभव है जब आप Unacademy का ये आइकॉनिक Subscription लेंगे, जिसका कॉस्ट 12 मंथ का है 69,500, 24 मंथ का है 1,07,000, 36 मंथ का है 1,41,000। बट बात क्या यहीं रुकती है? तो जवाब है नहीं। यहाँ पे we are there for you, हम आपकी हेल्प करने के लिए हैं। एंड आपने ये कोड यूज़ कर देना है, आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा इन Unacademy के इस सब्सक्रिप्शन में। तो डोंट वेट फॉर इट, जाइए सब्सक्रिप्शन लीजिए, क्यों अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं, जल्द से जल्द जाइए पढ़ाई वढ़ाई शुरू करिए। और आप ऑप्शनल की तैयारी भी हमारे साथ कर सकते हैं, आप ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शन भी हमारे साथ ले सकते हैं। जैसा कि आपको पता है प्री 21 से पहले 6 महीने 5 महीने अब रह गए हैं, तो हमने 6 महीने का ये कोर्स लॉन्च किया, आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। हमने 2022 के लिए कोर्स, अ, लॉन्च किया है, आप उसमें इनरोल कर सकते हैं। हमने 2023 के UPSC के लिए कोर्स, अ, लॉन्च किया है, आप उसमें इनरोल कर सकते हैं। आप मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं, this is my profile on Unacademy, Manvendra Pratap Singh, आपको ये सर्च करना है, ये गंदी सी इमेज मिलेगी। यहाँ पे आप मेरी फ्री ऑफ कॉस्ट जो मॉडर्न हिस्ट्री की क्लासेस होती हैं वो अटेंड कर सकते हैं, जिसकी ऑलरेडी 21 लेक्चर्स वहाँ पे पड़े हुए हैं, आप जाके देख सकते हैं। एंड आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं for the PDF of this session. तो I hope I have got clear myself, मैंने अपनी बातें आप तक रखी हैं और इसी के साथ हम फिर आज के सेशन को बढ़ाते हैं आगे। तो आज हमें जो एडिटोरियल डिस्कस करने हैं वो है तीन। एक हम करेंगे pursuing national interest at the United Nation high table, then we will, uh, discuss another editorial taxing वाला, एंड लास्ट आर्टिकल जो है हम डिस्कस करेंगे routes to government private through partnership. ठीक है, बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहला आर्टिकल जो है वो है टैक्सिंग क्लंकर्स। देखो इस आर्टिकल पे मैं आगे बढ़ूं तो थोड़ा पहले आपको बेसिक दे देता हूं, ये आर्टिकल बताने की कोशिश क्या कर रहा है। देखो हमारे देश में बहुत सारे व्हीकल्स ऐसे होते हैं जो एक टाइम पीरियड के बाद भी चलाए जा रहे हैं और, और ज़्यादा पोल्यूशन कर रहे हैं। इसके चलते हुए सरकार जो है एक प्लान कर रही थी कि भैया after certain time period इन व्हीकल्स को बैन कर दिया जाए, इन व्हीकल्स को चलाना अलाउ नहीं रखा जाए। उसी के चलते हुए कदम बढ़ा था और उसी के चलते हुए ये आर्टिकल आया है। देखो क्या हुआ, from April first next year से ये इम्प्लीमेंट होगा और ऐसा मतलब अनुमानित है कि ये जो है ये चीज़ यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो जाएगी। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की एक प्रपोज्ड पॉलिसी थी जिसमें इनका ऐसा था कि जो गवर्नमेंट व्हीकल्स होंगी वो 8 इयर्स के बाद स्क्रैप कर दी जाएंगी और जो सरकारी, अ, प्राइवेट व्हीकल्स होंगी वो 15 इयर्स के बाद स्क्रैप कर दी जाएंगी। आप देख सकते हैं 15 इयर्स के पास स्क्रैप करी जाएंगी और 8 इयर्स के बाद आपकी गवर्नमेंट व्हीकल्स स्क्रैप करी जाएंगी। तो क्या ये डायरेक्टली स्क्रैप करी जाएंगी, कैसे स्क्रैप करी जाएंगी, क्या सोचा जा रहा है सरकार के द्वारा, क्या ऐसा पॉलिसी लेके आई जा रही है सरकार के द्वारा?
तो पहले मैं आपको समझा रहा हूँ कंटेक्स्ट। तो सरकार यहाँ पे कोशिश ये करने वाली है कि इन व्हीकल्स के ऊपर after this certain time period जो है वो रोड टैक्स बढ़ा देगी, ठीक है। अब रोड टैक्स बढ़ाने से क्या होगा कि भैया आदमी को जब लगेगा कि यार फालतू में मेरी गाड़ी में मुझे इतना पैसा ज़्यादा देना पड़ रहा है, इससे अच्छा कि मैं अपनी गाड़ी को बेच के हटाऊं या फिर अपनी गाड़ी को स्क्रैप कर दूं। और बेचना भी क्यों नहीं चाहेगा, क्योंकि बेचने का भी जो अमाउंट है तो कोई खरीदने वाला बंदा भी तो देखेगा ना कि भाई मान लो मैं तीस हज़ार रुपये में कोई गाड़ी खरीद रहा हूँ, आज की डेट में क्या होता है बहुत पुरानी पुरानी गाड़ी जो है पचास हज़ार साठ हज़ार रुपये मिल जाती है, लोग ले लेते हैं। अब अगर इसी के ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़े, किसी आदमी को पता है कि मैंने पचास साठ हज़ार रुपये में गाड़ी तो खरीद ली लेकिन चलाने में मेरा भट्टा बैठ जाएगा और एक महीने में मुझे अस्सी हज़ार रुपये नब्बे हज़ार रुपये टैक्सी देने पड़ जाएंगे, एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है, तो क्या ये आदमी कभी भी तीस पचास साठ हज़ार की गाड़ी खरीदेगा? जवाब है नहीं। तो यहाँ पे ये कोशिश करी जाएगी सरकार के द्वारा। अब उसको अपन थोड़ा डिटेल में देखते हैं, मैंने एक छोटा सा आपको बैकग्राउंड अभी दिया है। अब गवर्नमेंट ने देखो यहाँ पे डिसाइड ये किया था कि भैया जो कॉमर्शियल ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हैं और जो they will have to ten to twenty five percent extra on road tax after eight years. और मैंने एक चीज़ यहाँ पे तो गलत टर्मिनोलॉजी यूज़ करी थी, जो मैंने बोला था ना कि सरकार पब्लिक व्हीकल्स को जो होगा उसको एट इयर्स का होगा और प्राइवेट व्हीकल्स को आपका फिफ्टीन इयर्स होगा। ये पब्लिक नहीं है, ये होगा कॉमर्शियल, ठीक है। It it is not public, it's not about the government. जितने भी कॉमर्शियल व्हीकल्स हैं उसके लिए ये एट ईयर्स वाला नियम एप्लीकेबल होगा। करना क्या है, करना ये है कि भैया दस से पच्चीस परसेंट एक्स्ट्रा रोड टैक्स देंगे हर आठ साल के, मतलब आठ साल होने के बाद कॉमर्शियल व्हीकल्स जितने भी हैं। और वहीं जो आपके पर्सनल व्हीकल्स हैं, जो आपके प्राइवेट व्हीकल्स हैं, वो आपको पंद्रह साल के बाद जो है वो इस तरीके का ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा। तो ये जो स्कीम है ये कोशिश करी जा रही है लोगों के मन में एक डर बैठाने की regarding the more payment of the money, और इसके थ्रू सड़क पे से गंदे व्हीकल्स को हटाने की। तो यहाँ पे जो मेन पर्पस क्या है, पर्पस तो ऑफकोर्स हमें दिख रहा है कि एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना का पर्पस है, और उसके लिए पीनल टैक्सेशन का कानून जो है ये करने की कोशिश करी जा रही है सरकार के द्वारा, जिससे कि लोगों के अंदर कहीं ना कहीं डेटरेंस क्रिएट हो, ठीक है। फिर देखो राइटर यहाँ पे बोलते हैं कि जो ये एडिशनल टैक्स प्रपोज हुआ है ये ऐसा होना चाहिए कि जो बेचने वाला अमाउंट है उससे ज़्यादा हो। मतलब बिल्कुल सिंपल सी बात है ना, जैसे मान लो मेरे पास कोई जैन गाड़ी पड़ी है, जैसे पुरानी वाली छोटी गाड़ी नहीं आती थी जो मौत के कुएं में घूमती है, है ना, तो उस वाली गाड़ी को मान लो मैं तीस हज़ार रुपये में बेच सकता हूँ। अब मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, वही बात मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि किसी बंदे को पता है कि तीस हज़ार में गाड़ी तो खरीद लेगा और साल भर में इसके ऊपर एक लाख रुपए टैक्सी देना पड़ जाएगा, तो क्या कोई आदमी मेरे से गाड़ी खरीदेगा? जवाब है नहीं। तो मेरे पास ऑप्शन क्या बचेगा? इसको स्क्रैप करना। क्या करना? स्क्रैप करना। कोई अपनी गाड़ी को अपनी मर्जी से स्क्रैप थोड़ा करेगा, आप चाहे कितना भी पॉल्यूशन वॉल्यूशन का कहानी बताते रहो। तो फिर सरकार ने यहाँ पे ये पीनल वाला जो कॉन्सेप्ट लाया है इसके थ्रू करने की कोशिश करी जा रही है। और इसमें राइटर ये सजेशन देते हैं कि जो आप ये जो एडिशनल टैक्स लगा रहे हो ना, ये अमाउंट इतना होना चाहिए कि आदमी को ये लगे कि भाई ये गाड़ी लेने में मेरे लिए फ़ायदा नहीं है।
इसके बाद रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो हैं नितिन गडकरी साहब हमारे, उन्होंने ये भी कहा है कि जो ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्री है फ्यूचर में उसके प्राइजेस में रिडक्शन लाया जाएगा और उसका कारण यही होगा कि जो ये पुराने व्हीकल्स हैं ये रिसाइकल किए जाएंगे तो इनके जो सामान है वो यूज़ किए जा सकते हैं। तो 20 से 30% का गिरावट देखने को मिल सकता है ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन प्राइजेस के अंदर फ्यूचर में, जिससे कि लोग पुराने व्हीकल्स को खरीदने की जगह नए व्हीकल्स की तरफ अपना आ, कह सकते हो आपकी मूड बनाए खरीदने के लिए। इसके बाद यहाँ पे देखो राइटर जो हैं वो ये भी बोलते हैं कि व्हीकल रजिस्ट्रेशन डेटाबेस जो है वो हर स्टेट को अपना अपडेट करने की ज़रूरत है, हर स्टेट को ये मेंटेन करने की ज़रूरत है कि भैया उनके यहाँ पे कितने ऐसे कॉमर्शियल व्हीकल्स हैं जो एट ईयर प्लस हैं, कितने ऐसे प्राइवेट व्हीकल्स हैं जो फिफ्टीन ईयर प्लस हैं, जिससे कि कल को जब ये स्कीम इंप्लीमेंट हो तब इसको जो डेटाबेस रहे उस समय तक तैयार रहे और उस स्कीम को इम्प्लीमेंट करते समय यहाँ पे सरकारों के पास एक आप कह सकते हो पूरा डेटा हो कि भाई ये ये चीज़ें हैं, यहाँ यहाँ पे ऐसे ऐसे लोगों के पास ये ये व्हीकल्स की इतने इतने समय हो चुका है, ठीक है। इसके बाद देखो राइटर जो हैं वो ये बोलते हैं कि इस तरीके का डेटा अगर सरकार मेंटेन करेगी, अपडेट करेगी, अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट मेंटेन करेगी तो फ्यूचर में ये बेनिफिट करेगा इन स्क्रैपेज पॉलिसी। स्क्रैपेज पॉलिसी मतलब इसी का यहाँ पे राइटर जो हैं वो बात कर रहे हैं। तो this is it guys, this is our article. Last में राइटर ये बोलते हैं कि भैया इन दी एंड हमें चाहिए तो देश को साफ सुथरा, और ये जो नई पॉलिसी है काइंड ऑफ एक अच्छा कदम है इस डायरेक्शन में, इसको अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाए, अच्छे से लागू किया जाए, उसके बाद अपने आप ही चीज़ें जो हैं वो बेटर हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल के ऊपर, pursuing national interest at the United Nation high table. आज देखो एडिटोरियल्स तो आए हैं, एडिटोरियल्स में एक भी जो कल दिल्ली में हुआ उस पर आया नहीं है। कल हम देख सकते हैं कि कल फ्लड आ जाएगी उन एडिटोरियल्स के ऊपर, तो कल के पेपर में ऐसा देखा जा सकता है। ऑल्दो वो हमारे लिए इतना रिलेवेंट नहीं होगा एडिटोरियल वाले पर्सपेक्टिव से, बट कल आएंगे, क्योंकि आज क्या हुआ एडिटोरियल थोड़ा पहले लिख गया होगा या पहले डिसाइड हो गया होगा पब्लिश करना है, और दिन में इंसिडेंट घटा था, तो दुर्भाग्यपूर्ण घटना जो कल दिल्ली में हुई है, तो उस पर हमें कल एडिटोरियल्स दिखेंगे। Although that will not be that much relevant for us, but ऐसे ही मैंने ये एक गेस किया आज, मतलब मैंने आज न्यूज़पेपर देख रहा था तो मुझे आज सुबह ऐसा लग रहा था कि आज एडिटोरियल्स तो वही आएंगे यार, मतलब हम लोगों के लिए इतना रिलेवेंट नहीं रहेगा, बट आज एडिटोरियल्स अच्छे आए हैं और कल प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि इस प्रोटेस्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एडिटोरियल्स देखने को मिले। चलिए आगे, आगे बढ़ते हैं, pursuing national interest at the United Nation high table. इस पे मैं जाऊं उससे पहले थोड़ा सा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में हम चर्चा करते हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, किसकी है जल्दी बताओ। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है it's an part of, it's part of United Nation, ठीक है। जो पांच ऑर्गन्स हैं यूनाइटेड नेशंस के, उसमें से एक पार्ट ये भी है, एक ऑर्गन ये भी है। पांच ऑर्गन कौन कौन से हैं? एक है जनरल असेंबली, एक है ट्रस्टशिप काउंसिल, एक है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, एक है international court of justice and then secretariat, ठीक है।
तो ये जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली यही पहला वाला था, यूनाइटेड नेशन चार्टर 1945 के अकॉर्डिंग जो है इसको बनाया गया है। One of the six principal organ of the United Nation है, ठीक है। और to work to maintain international peace and security की यहाँ पे बात हो रही है। इसका पर्पस क्या है, तो हमने वो भी देखा कि इसका पर्पस क्या है। इसका पर्पस है to maintain international peace and security. Total member United Nation Security Council में कितने होते हैं गाइस? 15 होते हैं, ठीक है। पी फाइव प्लस वन एक टर्म हम यूज कर रहे थे ईरान न्यूक्लियर डील में, उसमें जो ये पी फाइव थे ना वो यूएनएससी के ही 5 परमानेंट मेंबर्स थे। कौन कौन होते हैं ये? ये United States, Russia, France, China and UK. क्या बोला मैंने? China, Russia, France, UK and US, ठीक है। ये आपके पी फाइव नेशंस हैं, परमानेंट 5 मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के। टोटल मेंबर्स होते हैं 15, जिसमें 5 आपके परमानेंट हो गए, 10 आपके नॉन परमानेंट हो गए। जो नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं इनकी तख्ता जो है वो समय समय पे चेंज होता रहता है इन 2 इयर्स, ठीक है। इनका टेन्योर कितना होता है? परमानेंट वाले तो फिक्स हैं भाई, जो नॉन परमानेंट वाले जो 10 हैं उनका जो दो-दो साल पे टेन्योर जो है वो चेंज होता रहता है। हर मेंबर, हर मेंबर के पास एक वोट होता है, बट अगर ये जो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं ये किसी भी चीज़ पे अपनी वीटो पावर का यूज़ करके मना कर दें कि भाई हमें खुश नहीं लग रहा है, इसमें से कोई एक भी कर दे तो भी सारी चीज़ वहीं की वहीं रुक जाएगी, ठीक है। जो प्रेसिडेंसी है इस, अ, असेंबली की वो भी रोटेट होती है हर month among its 15 members. Headquarter जो है इसका वो कहाँ है? न्यूयॉर्क में, ठीक है। तो I think we got the sufficient information regarding United Nation Security Council. Now come to the editorial part. यहाँ पे देखो एडिटोरियल क्या कहने की कोशिश कर रहा है वो देखने की कोशिश करते हैं। Pursuing national interest at the United Nation high table. देखो ये राइटर जो हैं वो इस आर्टिकल में क्या कहेंगे, मैं इसको समराइज करूंगा। इसमें ऐसे बहुत हमारे मतलब उसका ऐसा कोई ऐसा नहीं है जो हमारे बहुत एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट है। कुछ पॉइंट्स आर वेरी गुड, तो वो हम डिस्कस करते हैं। देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत का जो टेन्योर है वो 2021 से 22 का है। राइटर ये बोलते हैं हम नॉन परमानेंट मेंबर बने हैं इस बार, जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स थे उसमें से एक अपना इंडिया भी है। राइटर एक बात बोलते हैं, बहुत ही ऑनेस्ट रिव्यू रखते हैं, वो ये कहते हैं कि देखो भारत जो है वो परमानेंट मेंबरशिप की डिमांड कर रहा है। भारत क्या कहता है कि पी फाइव की जगह पी सिक्स कर दो और फिर आपको 10 नॉन परमानेंट रखने हैं तो रख दो भैया, हमको भी परमानेंट मेंबर बनाओ। ऑल्दो अपने पास परमानेंट मेंबर बनने का अपॉर्चुनिटी एक समय थी जब नेहरू जी हमारे हेड हुआ करते थे, तो नेहरू जी से जब पूछा गया तब इन्होंने भैया कहा नहीं भाई चाइना डिजर्व करता है, हम डिजर्व नहीं करते, हम जब डिजर्व करेंगे तब आप हमें दीजिएगा। और फिर भैया हमारे हाथ से जो ये परमानेंट 5 में एक पोजीशन जो है वो हाथ से छिन गई। अभी बात करते हैं इसकी कि इंडिया राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भारत जो है समय समय पे डिमांड करता है कि हमें परमानेंट मेंबर बनाओ, ठीक है। तो मुद्दा यहाँ पे ये आ जाता है, राइटर ये बोलते हैं कि भैया परमानेंट मेंबर तो अभी जल्दी में तो लगेगा नहीं, मतलब लग नहीं रहा है और ऐसा पॉसिबल भी नहीं है प्रैक्टिकली कि आपको अगले 1 2 3 4 साल के अंदर परमानेंट मेंबर बना दिया जाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का।
तो राइटर ये बोलते हैं कि आपके पास अभी जो आया है, जो नॉन परमानेंट मेंबर की ये सीट आई है, आप इसको फुली यूटिलाइज करिए। आप इन दो सालों में अपनी जो इंडिया की पहुंच है वो पूरे विश्व के सामने दिखाइए। आप अपने ओपिनियंस को वहाँ पे अच्छे से रखिए, आप वहाँ पे अपना डोमिनेंस क्रिएट करिए, जिससे कि फ्यूचर में आपको सोचा जाए कि भैया आपको नॉन परमानेंट मेंबर बना दिया जाएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे समझ नहीं पा रहे होंगे कि सर परमानेंट मेंबर बनने का फ़ायदा क्या है। तो भाई नाम से समझ में आ रहा है ना, वो चेंज नहीं होंगे, परमानेंट मेंबर फिक्स हैं, नॉन परमानेंट मेंबर इंडिया आज है कल नहीं होगा, ठीक है। दूसरा, परमानेंट मेंबर के पास वीटो पावर है, जैसे कि चाइना जो है, हम जब भी टेररिस्ट को डेजिग्नेट करने की कोशिश करते थे यूनाइटेड नेशन से, तब होता क्या था, चाइना वीटो पावर का यूज़ करके हर बार रोक दे रहा था, यही हो रहा था ना। तो यही चीज़ें जो हैं वो वीटो पावर के साथ बहुत एडवांटेज लेके आएंगी अगर इंडिया भी परमानेंट मेंबर बन जाता है। तो राइटर यहाँ पे बोलते ये हैं कि देखो भाई आपका साथ अब जो आपके पास है आप इस पे फोकस करिए। राइटर ने दो तीन पर्सपेक्टिव में इन बातों को बोला है, जैसे पहला कि चाइना फैक्टर, चाइना जो है उससे आपकी बन नहीं रही है, आपके बॉर्डर पे प्रॉब्लम्स हो रही हैं, आप इस बात को वहाँ पे रखिए, आप इन बातों को घुमा फिरा के बताइए कि चाइना किस तरीके से बॉर्डर पे जो गलत चीज़ों का यूज़ कर रहा है, किस तरीके से गलत गतिविधियों का यूज़ कर रहा है। आप टेररिज्म पे फोकस करिए। देखो इंडिया जो है पाकिस्तान के अगेंस्ट में इतनी अलग अलग प्लेटफॉर्म्स में टेररिज्म के अगेंस्ट में बोलता है तो उसका कहीं ना कहीं फ़ायदा भी मिलता है। एग्जाम्पल है F A T F, F A T F की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान तो गया ही था, याद होगा आपको। तो कैसे गया था? क्योंकि इंडिया ने भी कहीं ना कहीं समय समय पे इसका बहुत अपोज किया है कि पाकिस्तान जो है टेररिज्म को प्रमोट करता है। तो ये सारी बातें जो हैं वो राइटर यहाँ पे कहते हैं कि भैया जो थाली में है अभी उसको खाओ, जो नहीं है उसके बारे में मत सोचो, और थाली में जितनी चीज़ें हैं उसको इतना अच्छे से खा लो कि फ्यूचर में लोग आपको और खाना देने के लिए सोचे ना। बात आपको समझ में आ गई होगी, शॉर्ट वर्ड में मैंने आपको ये बात कह दी है, ठीक है। बढ़े आगे, चलिए। Routes to government private thought partnership, ठीक है, ये क्या है? Routes to government private thought partnership, ये बहुत शानदार टाइटल है और आर्टिकल भी बहुत शानदार है। इसमें एक बात आप समझना, यहाँ पे ये टाइटल पढ़ने में आधे लोग समझ नहीं पाएंगे कि क्या बात कहना चाह रहा है ये आर्टिकल। ये article routes to government private thought partnership की बात कर रहा है, यहाँ पे गवर्नमेंट प्राइवेट पार्टनरशिप की बात नहीं हो रही है। क्या बात हो रही है? ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट प्राइवेट थॉट की यहाँ पे बात हो रही है और आपको ये समझना होगा कि इसका मतलब क्या है। देखो मैं पहले इस आर्टिकल को डिटेल में हम चलेंगे, समझेंगे, बट बेसिकली पहले थोड़ा सा आइडिया ले लो कि ये आर्टिकल जो है ये किस चीज़ के बारे में बात करता है। एक्चुअली ये आर्टिकल ये बात कर रहा है कि आज की डेट में सरकार जो है ऐसा नहीं है कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स का लाभ नहीं उठा रही है। देखो ऑफकोर्स कभी-कभी क्या होता है ना कि जो हमारे सिविल सर्वेंट्स हैं बहुत ज़्यादा ओवरबर्डन होते हैं और पॉलिसी मेकिंग में उनको इतना यूज़ मतलब और भी इतने काम होते हैं तो वो उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते, रिसर्च नहीं कर पाते हैं, और विभिन्न विभिन्न फील्ड के फिर एक्सपर्ट्स को इंक्लूड किया जाता है।
जो प्राइवेट पर्सन्स होते हैं कि भैया आओ आप इस पर हेल्प करो, ये करो वो करो। तो राइटर यहाँ पे एक बात उठाते हैं, ये राइटर ये बात उठाएंगे कि भैया आप प्राइवेट इंडिविजुअल्स को रिक्रूट मत करो, उनसे मैन पावर मत लो, आप उनके थॉट्स को उनसे मांगो, काम आप ही करो लेकिन आप उनसे थॉट की पार्टनरशिप करो इंस्टेड ऑफ किसी बंदे को हायर करने की जगह। अभी डिटेल में आएंगे तो आपको और समझ में आएगा कि आर्टिकल क्या कहने की कोशिश कर रहा है। देखो, ministry of skill development and entrepreneurship ने लॉन्च किया है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। यहीं पे एक प्री का क्वेश्चन आपका बन जाता है कि भैया ये P M K V Y जो है ये किस मिनिस्ट्री के अंडर वर्क कर रही है? तो ministry of skill development and entrepreneurship. प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना नाम से ही समझ में आ रहा है कि स्किल डेवलपमेंट के लिए ये स्कीम चलाई जा रही है। अब इसका 3.0 करके जो फेज़ है, थर्ड फेज़ जो है उसको इनिशिएट करने की बात करी जा रही है और दो हज़ार पंद्रह में ये लॉन्च हुई थी, बट उसी को आगे बढ़ाते हुए यहाँ पे बात ये किया जा रहा है कि जो 3.0 है, ये जो अभी इसका थर्ड संस्करण इसको स्टार्ट करने की बात कर रहे हैं, इसको दो फेज में किया जाएगा। पहला 2020 से 21 फिस्कल ईयर में और दूसरा जो है 2021 से 2026 फिस्कल ईयर में, ठीक है। इसके बाद देखो राइटर जो है वो आते हैं कि भैया गवर्नमेंट जो है उसके पास कहीं ना कहीं कैपेसिटी की कमी है in the in the section of knowledge and resource of private individuals to forge thought partnership. जैसे मान लो कोई स्कीम बनाई जा रही है, कोई कानून मतलब कुछ गवर्नमेंट द्वारा कोई पॉलिसी बनाई जा रही है, तो यहाँ पे देखा क्या जाता है कि गवर्नमेंट के पास काफ़ी समय ऐसा देखने को मिलता है कि रिसोर्सेज की कमी है, जानकारों की कमी है। तब गवर्नमेंट क्या करती है, उस काम को करने के लिए प्राइवेट इंडिविजुअल्स को हायर कर लेती है, उनसे वो काम कराती है। तो यहाँ पे राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भैया आप प्राइवेट इंडिविजुअल्स को हायर मत करिए, आप थॉट पार्टनरशिप करिए, आप उनके थॉट्स को उनसे मांगिए, आप उनके थॉट्स को इंक्लूड करिए, उनके थॉट्स को इनकलकुलेट करिए और मैन पावर का मत हायर करिए। जैसे अभी क्या हो रहा है ना कि एक गलत धारणा बन चुकी है कि प्राइवेट एक्सपर्टीज का लेने का मतलब है कि उनको मैन पावर की तरह लो, बट उनके मैन पावर की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको उनके एक्सपर्टीज की ज़रूरत है, आपको उनके थॉट प्रोसेस की ज़रूरत है कि किस चीज़ को किस तरीके से करना है। अब राइटर फिर देखो बाद में बोलते हैं कि इन सब चीज़ों में जो एक समस्या है वो है फंडिंग की। देखो रुपए पैसे की कमी है, इसकी वजह से ये चीज़ इतनी बेटरली इतनी बेटर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हो पाती है एंड एसेट्रा एसेट्रा वो यहाँ पे लिखते हैं। लास्ट में राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भैया पब्लिक का इंटरेस्ट तो यही है, सर जनता का भला ही है अगर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होगी और ये पार्टनरशिप थॉट पार्टनरशिप होगी जिसमें प्राइवेट इंडिविजुअल्स जो हैं वो अपने विचारों को सरकार तक पहुंचाएंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट एक्सपर्टीज़ हैं उनकी जिस जिस फील्ड में उस उस फील्ड में जब भी सरकार को उनकी ज़रूरत होगी तो वो सरकार को अपनी नॉलेज शेयर करेंगे। और ये जो है ये हमारे कंट्री जो आज की डेट में बहुत सारी प्रॉब्लम फेस कर रही है वो उसको कहीं ना कहीं सॉल्व करने में मदद करेगी। इसका मैं आपको एक एग्जांपल दे दूं कि कैसे ये समझना, क्या करने की बात करें। जैसे सिविल सर्वेंट्स ही तो देखो पॉलिसी मेकिंग करते हैं, बाद में ब्यूरोक्रेट्स जो हैं सेक्रेटरीज में जाके यही तो बनते हैं।
तो देखो civil servant of course they are expert, they are इतना एग्जाम क्वालिफाई करके जाते हैं, बट क्या वो किसी एक चीज़ के एक्सपर्ट होते हैं? मान लो भैया वुमेन्स के ऊपर कोई स्कीम लानी है, कोई पॉलिसी लानी है, अब ठीक है सिविल सर्वेंट्स ने बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन क्या वो इतनी एक्सपर्टीज रखते हैं कि बिल्कुल उनको पता है कि महिलाओं की क्या दिक्कत है, क्या समस्याएँ हैं, किस तरीके की चीज़ें उनको फ़ायदेमंद कर सकती हैं, या इस स्कीम के अंदर क्या ऐसे रिफॉर्म्स लाए जाएँ जो महिलाओं को फ़ायदेमंद हो। तो ऐसे सिचुएशन में सरकार को क्या करना चाहिए कि जो इस फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं उनके थॉट्स को इनकलकेट करें और इसके लिए इनके और इनके बीच में पार्टनरशिप हो। This is what this article is all about. I think I have got myself clear again. ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो बढ़े आगे। तो आज का फ्रंट पेज कुछ इस तरीके से है। इधर है अनुष्का शर्मा, इधर Unacademy की समिट होने वाली है 2.0, भैया अटेंड कर लेना, तुम लोगों के लिए यह है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। काफ़ी सारे स्पीकर्स जो हैं वो अपने विचार आपके साथ शेयर करेंगे, कैसे आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। जी हाँ, ये वही समिट है जिसमें लास्ट टाइम किरण बेदी जी और इन सब ने काफ़ी सारी अच्छी अच्छी बातें बोली थी, तो इस बार फिर होगा और इस बार मिस मत करिएगा। यहाँ पे ये देखो बड़ा दर्दनाक एक इंसिडेंट कल हुआ है दिल्ली के अंदर, और tractor rallies turn violent as farmers enter capital. अब ये डिस्कशन अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो बिल्कुल ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन देश दुनिया में जो भी चीज़ें हैं थोड़ा बहुत तो देखना पड़ता है। तो यहाँ पे देखने को कल, अ, काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें मिली, काफ़ी बड़े हिंसक जो, अ, चित्र थे वो टीवी स्क्रीन्स पे कल देखने को हम सभी को मिले, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। और अनार्की जो है वो कहीं किसी को कभी नहीं ले जाती है। जिस तरीके का ये इंसिडेंट हुआ, काफ़ी ज़्यादा पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान हुआ। आपने ऐसे वीडियोस देखे हैं जिसमें, अ, वॉयलेंट हुए हैं जो लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे थे, और आपने ऐसे देखा कि ट्रैक्टर्स के थ्रू जो रोड ट्रांस, जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन था उसको हार्म किया गया। सब चीज़ों का एक ही सारे की सब जो नुकसान हुआ है या आपके हमारे पैसे का ही हुआ है। अ, जिन्होंने भी ये किया है उन्होंने अपने ही टैक्स का जो टैक्स पे करते हैं उसी का नुकसान किया है, और काफ़ी खतरनाक सिचुएशन कल जो है वो देखने को मिली थी। पैरामिलिट्री फोर्सेस डिप्लॉय करी गई थी और ये एक बहुत दर्दनाक इंसिडेंट होता है। देखो जब भी आपके अपने ही कंट्री में आपको पैरामिलिट्री फोर्सेस लगानी पड़ जाती है तो वो दिखाता है कि कितना खतरनाक ये, अ, मामला जो है वो बढ़ गया है। और कल हमारे देश का गणतंत्र दिवस था, रिपब्लिक डे था, पूरे विश्व की नज़र हमारे ऊपर थी, उसी में ये इंसिडेंट हुआ। तो अब जो भी है let's see कि क्या जांच में आता है कि कौन इसके पीछे उत्तरदायी है एंड क्या-क्या चीज़ें हैं ये देखने को मिली। ये रेड फोर्ट वाला भी एक इंसिडेंट हुआ, इसमें भी लोगों के अपने अलग-अलग ओपिनियन आ रहे हैं कि फ्लैग लगाया था, नहीं लगाया था, डिसरिस्पेक्ट हुआ कि नहीं हुआ, and I don't want to comment on it, but जो भी था चीज़ें ठीक नहीं थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। AMU buries time capsule to mark its centenary year. देखो ये क्या है, ऐसे तो कोई न्यूज़ अपने यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ठीक है, टाइम कैप्सूल क्या है थोड़ा समझ लो भाई। देखो ऐसे एक हाईली खतरनाक मेटल्स के अंदर जो है वो काफ़ी सारी चीज़ें लिख के डाली जाती हैं। क्यों डाली जाती हैं कि मान लो भैया कल को पूरा विश्व ख़त्म हो गया, पृथ्वी नष्ट हो गई, फिर से नया जन्म हुआ, नए लोग आए, फिर किसी ने ज़मीन खोदी, तो जैसे आज हम हड़प्पा सिविलाइजेशन देखते हैं तो कल लोग हमारे बारे में पढ़ेंगे। तो this is what time capsule is all about. और एएमयू ने यही अपनी हिस्ट्री के बारे में टाइम कैप्सूल में लिख के बरी किया। ऐसे और भी बहुत सारे इंसिडेंट समय समय पे देखने को मिलते हैं, ठीक है भाई। वीडियो शेयर नहीं कर रहे हो तुम लोग, लाइक नहीं कर रहे हो, इतना तो कर दिया करो यार, अपना डिसलाइक कर दिया करो, इतना तो कर सकते हो ना। चलो इसके बाद क्या है, elephant calf rescued from well as well as, आप कहोगे सर एलिफेंट काफ लिखा हुआ और यहाँ तो पेंगोलिन की पिक्चर है, तो दोनों ही चीज़ यहाँ पर रेस्क्यू करी गई है। और ये घटना है आपकी कोलकाता की, जहाँ पे ये चीज़ देखने को मिली है। हम पेंगोलिन के इंसिडेंट समय समय पे पढ़ते रहते हैं, आपको पता है, मैंने आपको फिर बोल रहा हूँ पेंगोलिन बहुत न्यूज़ में रहता है, इसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। तो आप क्या जानकारी होनी चाहिए कि पेंगोलिन चोरी हो रहा है? नहीं, पेंगोलिन का जो आ, बारे में जो जानकारी होनी चाहिए वो मैंने पहले भी दी हुई है, लेकिन मैं स्टिल फिर से रिपीट कर रहा हूँ। पहले तो देखो दो टाइप के पेंगोलिन जो हैं वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं जो पाए जाते हैं। एक है इंडियन पेंगोलिन, दूसरा है चाइनीज़ पेंगोलिन। इंडियन पेंगोलिन जो है वो इंडिया के अंदर है और आप देख सकते हो इसको, ये बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका में भी पाया जाता है। चाइनीज़ पेंगोलिन जो है वो नाम से समझ में आ रहा है कि चाइना के पास ज़्यादा है, चाइना के आसपास के बॉर्डर पे ज़्यादा है, भूटान, नेपाल, ठीक है, इधर ज़्यादा पाया जाता है। पेंगोलिन को थ्रेट क्यों है? तो देखो इनको थ्रेट इसलिए कि इनकी हंटिंग करी जाती है, पोचिंग करी जाती है, इनके जो शरीर, अब इनके स्किन या फिर इनके I think if I am not wrong, इनके मीट का जो यूज़ है वो मेडिसिन में किया जाता है। एज वेल एज जो पेंगोलिन का ये शेल होता है, लोग बताते हैं, अब आपने तो कभी देखा नहीं है कि अगर ये गोल ऐसे गोल होकर बैठ जाता है तो आप इसके ऊपर हथौड़ा भी मारोगे तो टूटता नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा इसका काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनल ट्रेड होता है चाइना, वियतनाम एक्सेट्रा एक्सेट्रा पे। इसके बाद इसका प्रोटेक्शन स्टेटस, जब भी किसी जानवर के बारे में पढ़ना है उसका प्रोटेक्शन स्टेटस जरूर पढ़ना है। यूपीएससी इस चीज़ के ऊपर पास्ट में फोकस करती हुई पाई गई है। तो आईयूसीएन में रेड लिस्ट में आता है ये, ठीक है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर इंडियन पेंगोलिन जो है वो इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। चाइनीज पेंगोलिन जो है आपका गाइस ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, ठीक है, क्लियर हुई बात। इसके अलावा schedule first part first of wild life protection act 1972 में भी इसके एंट्री जो है वो है। एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ, पेंगोलिन जो है आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर इंडियन पेंगोलिन इंडेंजर कैटेगरी में है, Chinese pangolin critically endangered category में है। ज़्यादा खतरनाक पोजीशन में इसका मतलब चाइनीज पेंगोलिन है जिसकी ज़्यादा खस्ती हालत है।
Wild life protection act 1972 के शेड्यूल फर्स्ट पार्ट फर्स्ट में भी आपको इसकी एंट्री मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद Gehlot government brings M sand policy for construction work. देखो मैं आपको एक बहुत छोटा सा पॉइंट बोलना चाहूँगा और अगर समझदार हो गए तो समझ में आएगा। It's not necessary to read a news, पूरा कहानी, बैकग्राउंड, ये वो सब कुछ पढ़ना। मैं आपको ये अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मे बी आपका ओपिनियन इस पर डिफर कर सकता है। देखो मैंने देखा है बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे आप ये न्यूज़ पढ़ेंगे, ठीक है, तो अब इस न्यूज़ पे भी पूरी कहानी बता, मतलब पढ़ने लग जाओगे, पूरी कहानी तीस मिनट की समझ लोगे, बैकग्राउंड समझ लोगे, ठीक है। मतलब if I know about this thing तो मैं आपको यहाँ पे इसको पचास पाँच डायमेंशन से कवर करके बता सकता हूँ। मैं पूरा एक घंटे का लेक्चर आपको इस पर ले सकता हूँ। सिर्फ इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे ये पेंगोलिन वाला ही ले लो या फिर ये ले लो, बट क्या हमें ये करना चाहिए? हमें ये नहीं करना चाहिए। आप लोग करंट अफेयर पढ़ते हो, आप लोगों को एक दिन का करंट अफेयर एग्जाम में याद नहीं करना है, आपको पूरे साल का करंट अफेयर याद करना है, एक साल से ज़्यादा करंट अफेयर याद करना है। You should read only what is relevant for you on that day. आप ये मत सोचो कि मुझे पास्ट में इससे रिलेटेड क्या पढ़ना था, मुझे प्रेजेंट में क्या पढ़ना था। मतलब ऑफकोर्स बैकग्राउंड एंड ये वो अलग चीज़ है, लेकिन जैसे अब ये है तो अब भाई इसी से आप रिलेट करें, कोई और न्यूज़ पढ़े जा रहे हो, कोई और न्यूज़ पढ़े जा रहे हो, तो ये तरीका बहुत गलत है। मतलब ठीक है वो न्यूज़ में भी इंपॉर्टेंट हो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन आज के अखबार के साथ आप क्यों पढ़ रहे हो उसे भाई, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो? वो फिर आएगी न्यूज़, रिपीट होगी, या फिर आपने पहले जब मैगजीन्स पढ़ी होंगी वहाँ मिल जाएंगी। तो ये जो तरीका है ना कि डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे आप यही सब करे जा रहे हो, ये मत किया करो, कोई मतलब नहीं है, आप अपना टाइम जो है वो वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। This is my view about this. आपका चेंज हो सकता है, लेकिन मेरा जो कहना है कि न्यूज़पेपर को उतना ही समय दो जितना उस दिन का न्यूज़पेपर डिजर्व करता हो, ना कि इतना कि भाई आपका मन कर रहा है कि मुझे इससे ये रिलेट करना है, मुझे ये रिलेट करना है। एज ए टीचर जैसे मैं अपनी बात बताऊं तो मैं अभी आपको इसी टॉपिक्स के ऊपर कम से कम दस चीज़ें बता दूं। अब जैसे मैंने आईयूसीएन रेड लिस्ट बताई, अब मैं पांच जानवर का खोल के आपको रेड लिस्ट ही बताता रहूं, बट क्या वो of course that can be important, but क्या वो अभी रिलेवेंट है? हम अभी तो न्यूज़पेपर एनालिसिस कर रहे हैं ना, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं ना। तो यही मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग जब खुद भी पढ़ा करें तो इधर उधर मत भटका करिए, सीधे चला करिए, है ना। वो कहावत है कि इधर उधर भटक जाता हूँ मैं, तो मत भटकिएगा नहीं, ठीक है। ये बात समझो। मैं आप लोगों को क्यों बोल रहा हूँ कि बहुत सारे लोग आप में से ये चीज़ कर रहे हैं और जो कि बिल्कुल सही नहीं है। अब देखो गवर्नमेंट ने, राजस्थान गवर्नमेंट का ये है, एक तो माइनिंग को रोकने के लिए 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पे जो बजरी है और ये सब चीज़ें वो निकली जाती थी, जो रिवर बेड सैंड जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में, बजरी को इंग्लिश में बोलते हैं रिवर बेड सैंड, बजरी का यूज़ कंस्ट्रक्शन वर्क्स में होता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर इलीगल माइनिंग के ऊपर बैन लगा दिया था 2017 में राजस्थान के ऊपर, और उसके बाद से यहाँ पे डिमांड काफ़ी है बजरी की, इस तरीके के मटेरियल की, लेकिन जो है कुछ डिमांड ज़्यादा है लेकिन सप्लाई पूर्ति नहीं हो पा रही थी, जिसके चलते हुए मैन्युफैक्चर्ड सैंड जो है वो यहाँ पे बनाने की घोषणा कर दी गई है। मतलब बनाने का मतलब इसको इंडस्ट्री स्टेटस दे दिया गया है कि इस फील्ड में जो है लोग अपना इन्वेस्टमेंट करें, लोग इस फील्ड में काम करें और अब डिपेंडेंट जो है फिर वो रिवर बेड सैंड पे ना रहना पड़े लोगों को। तो it can be a game changer और ये राजस्थान में ये न्यूज़ आई थी, ठीक है। Trump impeachment goes to Senate. अब ये वाला आर्टिकल हमने देखो पहले भी पढ़ा हुआ है, लेकिन ठीक है अपन जल्दी से एक बार रिपीट करते हैं। देखो यूएस में इंपीचमेंट कैसे होता है, वहां पे एक होता है सेनेट, एक होता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, है ना। जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स होता है वो वहाँ का लोअर हाउस होता है, सेनेट जो होता है वो वहाँ का अपर हाउस होता है। यूएस में कोई प्रेसिडेंट को इम्पीच करने का जो राइट है वो सिर्फ और सिर्फ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास होता है, वहाँ के लोअर हाउस के पास होता है। जब वहाँ का लोअर हाउस किसी बंदे को इम्पीच कर देता है तब मैटर जाता है वहाँ की सेनेट में। वहाँ की सेनेट इस मैटर को एज ए कोर्ट की तरह सुनती है। इस समय जब इम्पीचमेंट के बाद जब रिमूवल की बात होती है प्रेसिडेंट के, तो वहाँ पे सेनेट को प्रिसाइड करते हैं वहाँ के सुप्रीम कोर्ट के जज, और वो दोनों तरफ से एविडेंस लेते हैं, दोनों पार्टियों से एविडेंस लेते हैं। फिर होता वोटिंग ही है, जैसे पार्लियामेंट में होती है वैसी वोटिंग ही होती है, बट बस कहने के लिए एज ए कोर्ट की तरह फंक्शन करते हैं। और अगर फिर यहाँ पे इनके अगेंस्ट में वोट चला जाता है तो ट्रम्प साहब के ऊपर एक रिमूवल टाइप का जो वो क्लेम था वो ऐसा हो जाएगा। पर ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। पहले भी इनके ऊपर ये इम्पीचमेंट का प्रोसेस स्टार्ट किया गया था, और वैसे भी अब तो बाइडन साहब जो हैं वो वहाँ पे लीड कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पर अभी मुद्दा जो है वो ये है आपका कि इम्पीचमेंट ये हमने जाना समझा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करी, थोड़ा सा इसमें और एक दो चीज़ जानो कि इंडिया से इसका क्या डिफरेंस है। तो देखो इंडिया में हमारा जो प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट है वो लोअर हाउस में भी इनिशिएट किया जा सकता है, अपर हाउस में भी इनिशिएट किया जा सकता है। बट हमने यूएस में क्या देखा कि सिर्फ और सिर्फ लोअर हाउस में इनिशिएट होगा, उसके बाद ही मैटर अपर हाउस में जाएगा, ठीक है। दूसरा, हमारे यहाँ कोई कोर्ट वोर्ट की तरह फंक्शन नहीं होता है भैया, लोकसभा अपनी तरह करेगा, राज्यसभा अपनी तरह करेगा। तो ये भैया अब दो बेसिक चार डिफरेंस थे यूएस एंड इंडिया इम्पीचमेंट के बारे में। तो I hope you got clear about this, कि आपको समझ में आ गया होगा। ये बात ध्यान रखिएगा, वहाँ का जो लोअर हाउस है that is house of representatives, वहाँ का जो अपर हाउस है that is senate, and जो और जो सिर्फ इम्पीचमेंट की पावर होती है वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास होती है, और जो रिमूवल की पावर होती है वो सेनेट के पास होती है। इसको याद करने का एक तरीका होता है, सेनेट के सामने आप लिख देना सोल पावर टू रिमूव, और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के सामने लिख देना सोल पावर टू इम्पीच।
ठीक है, दैट, uh, आई थिंक ये जो है आप लोगों के, uh, बात जो है दिमाग में आ गई होगी। Yes, it is important for CDS exam also. You can give any exam after getting, uh, after watching this analysis. कोई सा भी एग्जाम आप दे रहे हो, ऑफकोर्स यूपीएससी का हम पर्सपेक्टिव से करते हैं, लेकिन देखो मैं आपको फिर एक बहुत, मैं चीज़ों का एग्जाम्पल से बताता हूँ भाई। देखो ये भाई एक पानी का गिलास मान लो, ठीक है। अब ये पानी का गिलास इतना भर सकता है, यूपीएससी के जीके का लेवल यहाँ तक है, है ना, इससे ऊपर किसी के जीके का लेवल है, मतलब जीएस जो आप बोलते हो दूसरे एग्जाम की दृष्टि में इसको जीके बोला जाता है। तो यूपीएससी के एग्जाम के लेवल का जनरल नॉलेज जो है या करंट अफेयर जो है वो किसी एग्जाम में पूछा जाता है? जवाब है नहीं। तो जब आप इतनी तैयारी करके रखोगे तो जब इतने इतने क्वेश्चन आएंगे छोटे लेवल के तो आप कर ही दोगे ना। बहुत सिंपल सी बात है यार, इसमें सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। चलो बढ़े आगे। As pandemic rages Italy PM Conte quits. ये हैं ग्यूसेपे कोंटे और इन्होंने क्विट कर दिया है। ये इटली के प्राइम मिनिस्टर हैं। इटली में जो हालत है बड़ी ख़राब है और अभी इटली के ने तो अपनी कंपनीज पे ये भी आरोप लगाया था, इटली थी या स्पेन थी अभी याद नहीं आ रहा मुझे, हम्म, देखना पड़ेगा कि भैया हमारे यहाँ की जो मेडिकल कंपनीज हैं इन्होंने अभी तक दवाई नहीं बनाई, वैक्सीन नहीं बना पा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद Sri Lanka thanks to India for vaccine. Sri Lanka ने इंडिया को वैक्सीन के लिए थैंक्स बोला है। हमको पता है कि कुछ कंट्रीज़ को हमने जो है अभी वैक्सीन एक्सपोर्ट किया है, उसमें से एक आपकी श्रीलंका भी थी, तो श्रीलंका ने इसके चलते हुए हमें थैंक्स बोला है। ये थोड़ा सा ऐसे डायरेक्टली आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपके दिमाग में आईआर बिल्ड करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल रिलेशन के लिए, क्योंकि आपको पता है कि कहीं ना कहीं गोटाबाई ब्रदर्स जो हैं वो चाइना के फेवर हैं। पहले भी इन्होंने जो पिछले अपने टेन्योर में जो, आ, गोवा, क्या नाम था उसका, हबनटोटा पोर्ट एंड एसेट्रा एसेट्रा बनवाया था, तो उस समय भी इन्होंने काफ़ी पैसा लिया था, चाइना की क्लोज हैं। वहीं इंडिया का इस तरीके का जेस्चर और उनका इस तरीके से रिप्लाई जो है काफ़ी अच्छी बात है इंडिया के लिए, ठीक है। और नेपाल में भी जल्द से जल्द पॉलिटिक्स सही हो, और अब लेट्स सी कि जो वहाँ पे नई सत्ता आती है तो क्या पता देखो वो हमारे फेवर में आ जाए और फिर जो है चीज़ें जो हैं इंडिया और नेपाल के रिलेशन भी और अच्छे टाइज पे जाएं। इंडिया अफगानिस्तान के रिलेशन तो अच्छे चल ही रहे हैं। अब जैसे यही मैं बता रहा हूँ आपको, है ना, ये मैं आपके साथ क्या कर रहा हूँ, मतलब ठीक है थोड़ा बहुत बता दूँ सही है, लेकिन अब मैं आपको पूरा इंडिया अफगानिस्तान का रिलेशन यहाँ पे डिटेल में बताने लग जाऊँ, इंडिया चाइना का बताने लग जाऊँ, इंडिया नेपाल का बताने लग जाऊँ, तो वो आज के न्यूज़पेपर के लिए आपके लिए रिलेवेंट नहीं है। और आपको भी एक बात समझनी होगी, करंट अफेयर को पर डे एक से डेढ़ घंटे से ज़्यादा मत दो। इससे ज़्यादा अगर आप एनालिसिस देख रहे हो ना टोटल किसी का भी मत देखो, मैं कह रहा हूँ मेरा नहीं देखना है मत देखो, जिसका भी देख रहे हो एक दो एनालिसिस से स्टिक करो बस, मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो, इससे ज़्यादा नहीं देखना है। पूरा दिन करंट अफेयर नहीं पढ़ना है, ऐसे पढ़ोगे भाई नहीं हो पाएगा। इतना समय कहाँ से लाते हो, और लोगों के पास तो नहीं बचता जो सीरियस एस्पिरेंट होते हैं, तो तुम लोग भी इस बात को समझो। तो यही मेरे कहने का मतलब है कि थोड़ा-थोड़ा चीज़ों को घुमाने को तो घूम ही जा सकती हैं, लेकिन अपने को उतना नहीं जाना है। जल्दी से इंडिया अफगानिस्तान की बात कर लेते हैं। देखो अफगानिस्तान में क्राइसिस चली रही है, हमारी सरकार से तो वहाँ की काफ़ी बनती है भाई, बड़ी इज्जत है, बड़ा अच्छा है, हमने काफ़ी कुछ बिल्ड किया हुआ है वहाँ पे, लेकिन अभी तालिबान वहाँ पे घूम सकती है सत्ता में, और तालिबान से इंडिया का जो कम्युनिकेशन है कोई खास है नहीं, ठीक है। तो this is it guys, this is हमारा आज का session. अब जल्दी से एक बार रिवाइज करते हैं आज हमने क्या-क्या पढ़ा, ठीक है। तो सबसे पहले हमने कुछ अच्छे एडिटोरियल्स देखे, जिसमें से टैक्सिंग क्लंकर्स अगर ये लागू हो जाता है तो दिल पे चोट तो पहुंचेगी, क्योंकि गाड़ी जो है हमारी हम लोगों को जल्द से जल्द बेचनी पड़ेंगी। और इसका एक जो साइड इफेक्ट आप कह सकते हो, साइड इफेक्ट नहीं बोलना चाहिए, side effect is not the right term, इसका जो एक रिपरकशन है वो ये कि जो गरीब आदमी होता है ना, देखो भाई वो आठ आठ नौ नौ साल के ऊपर लोन लेके गाड़ी लेता है, उसकी ईएमआई देता है, तो नौ दस साल में भाई लोन उसका ख़त्म होगा। ये मैं अपने मन से बड़ा बता रहा हूँ, ये मैंने सोचा था अभी नौ दस लाख, नौ दस साल में कहीं उसका मतलब बहुत मैक्सिमम पीरियड बोल दिया, मान लो चलो छः सात साल ही, तो छः सात साल में उसका लोन ख़त्म होगा, कॉमर्शियल व्हीकल को फिर आठ साल के ऊपर भाई फिर पैसे ज़्यादा देने पड़ जाएंगे। तो ये सब समस्या भी हैं। अब बाकी देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन in the end we all are moving towards a green society. हमें हमारे एनवायरनमेंट को बचाना है, तो हम इन चीज़ों को ऑफकोर्स शायद नज़रअंदाज करना होगा, और देश को स्वच्छ बनाने के लिए, विश्व को स्वच्छ बनाने के लिए इस तरीके के स्टेप में इंडल्ज तो होना ही होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद क्या है, pursuing national interest at the United Nation high table. ये बहुत इंपॉर्टेंट थी ये चीज़ें, देखो मेंस के लिए तो ठीक ही है, इसमें कुछ पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन ये जो है ना ये प्री के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी और हमने सारी यहाँ पे डिस्कस करी हैं। भूलिएगा नहीं, गलत नहीं करिएगा। पी फाइव प्लस वन क्या था, पी फाइव प्लस वन तो ईरान न्यूक्लियर डील याद आ जाती है बार बार मुझे। P five five permanent members कौन है हमने देखा, वन कौन था पी फाइव प्लस वन में, जर्मनी। ऑल उसका यहाँ इससे कोई लेना देना नहीं है, that is another issue. अब मैं आपको ईरान न्यूक्लियर डील यहाँ पढ़ाने लग जाऊँ तो मैं क्या कर रहा हूँ, टाइम पास कर रहा हूँ। मुझे टाइम पास आपके साथ नहीं करना चाहिए। Of course that is important for you, it can help you in exam, but क्या ये आज के न्यूज़पेपर में है? नहीं है, तो क्यों जाना उधर, उन गलियों में क्यों जाना, वो गलियां हमने छोड़ दी हैं, वो गलियां कल थी तो कल हमने पढ़ी थी, जब फिर आएगी तब फिर पढ़ेंगे। तो यही चीज़ आप लोग भी करिए, अपने आप को स्टक करिए। जैसे हॉर्स होता है ना, हॉर्स अपने यहाँ पे वो बांध लेता है, क्या बोलते हैं मुझे अब उसका टर्म नहीं याद आ रहा, पर हॉर्स के आंखों के दोनों तरफ यहाँ पे ऐसा कुछ लगा दिया जाता है कि वो उसके बाहर ना देख पाए। तो यूपीएससी की जर्नी में ना देखो, मैं तुम्हें एक बात बहुत ही स्पष्ट बताना चाहता हूँ, ये तुम्हारी रोड है, ठीक है। अब तुम इस रोड पे चलना तो यहाँ से शुरू कर देते हो, इसलिए तुम्हें मेंटर की जरूरत पड़ती है, और इसलिए हम कहते हैं Subscription लो, आइकॉनिक Subscription लो, और वहाँ पे कोड यूज़ करना MPS अगर चाहो तो। अभी एग्जाम्पल सुन लो, ये देखो भाई बंदा इधर से इधर चल रहा है, अब वो सड़क पे इधर आएगा तो ठीक है, इधर आएगा तो ठीक है, इधर आएगा तो भी ठीक है, इधर आएगा तो भी ठीक है, बीच में चले तो अच्छा है, लेकिन नहीं चल रहा तो भी कोई बात नहीं। लेकिन अब वो सड़क से अगर बाहर निकल जाएगा ना तो काम खत्म भाई, समझ रहे हो। तो वो आपने नहीं करना है, इस चीज़ को आप समझिए।
We are not here to show our knowledge to you, we are here to teach you what we can do, और जो हमारे हमें लगता है बेस्ट है और मेरे हिसाब से ये बेस्ट है आपके लिए, तो आप लोग भी इस चीज़ को इंप्लीमेंट करिए और कम से कम स्टिक करिए। कल एक लड़के ने क्वेश्चन पूछा था तो मैं, मेरे को मैसेज आया था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसके बारे में डिस्कस करूँ आप लोगों से। इसके बाद क्या है, गवर्नमेंट प्राइवेट थॉट पार्टनरशिप की बात हो रही है, ये समझिए, आपने समझ ही लिया है। फिर हमने देखा दिल्ली में जो एक दुखद इंसिडेंट हुआ है कल। फिर हमने देखा टाइम कैप्सूल एक कहानी है जिसके बारे में हमने जाना, टाइम कैप्सूल एक कॉन्सेप्ट है उसके बारे में हमने जाना। एलिफेंट काफ और इनको बचाया गया है, that is not important for us, of course that is very good खबर, बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट था पेंगोलिन के बारे में जानना, जो हमने जाना। एम सैंड वाली जो नई पॉलिसी आई है वो हमने देखा, क्यों लाया गया है हमने वो भी देखा। इसके बाद ट्रंप इम्पीचमेंट में हमने यूएस का इम्पीचमेंट देखा, इंडिया के प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट देखा, हमने देखा कंपेरिजन देखा। फिर हमने इटली की ये थोड़ा सा एक इंटरनेशनल अफेयर्स था ये देख लिया, हमने थोड़ा सा आईआर को समझने की कोशिश करी। And this is it guys, this is our हमारा आज का session. हमारा एक आंसर राइटिंग डिस्कशन करना रह गया है, तो I know I will discuss it some day. And आज का जो डे ड्रीम का क्वेश्चन है वो ये है, आज बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ आप लोग सभी लोगों के अपने अपने पॉलिटिकल ओपिनियंस होते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन वैसे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, बस कल वाले इंसिडेंट पे हम लोग आज का डे ड्रीम ले लेते हैं। तो what is your opinion about whatever whatever happened yesterday, और एज एन ias अगर आप सेक्रेटरी या कुछ भी होते और आपसे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी पूछते कि भाई क्या एक्शन लिया जाए, अब जितने फार्मर्स हैं जो बॉर्डर पे अभी कर रहे हैं उनके अगेंस्ट में एक्शन ले लें, क्योंकि आप ऐसे रिकॉग्नाइज करना तो पॉसिबल नहीं है, या क्या आपका यहाँ पे तरीका होता जिससे कि आप जो है इन चीज़ों को अब सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो दो क्वेश्चन मैं यहाँ पे पूछ रहा हूँ, आपको दो पार्ट्स में आंसर देना है। पहला तो ये कि जो ये हो चुका है अब इसके बाद आप लोग क्या करने का सुझाव देते, और दूसरा कि ये ना होता इसके लिए आप क्या करते या क्या बेटर कर सकते थे जो भी कल हुआ ये ना होता, प्रिपरेशन पहले से करके रखते, पता तो था ही ट्रैक्टर रैली एंड ऑल होने वाला है। तो let's see, आप दोनों दोनों ही जवाब आप लोगों को दीजिएगा, दोनों ही जवाब देने की कोशिश करिएगा और इस बात को समझिएगा जब फ्यूचर में ias बनोगे तो ऐसी सिचुएशन एक्चुअल में देखने को मिलेगी, तब आपका स्टेप लेना जो है बहुत जरूरी रहेगा। And this is it, this is हमारा आज का session. अब अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी समस्या हो तो आप मेरे से पूछिए। उससे पहले अगर आपने अभी तक Unacademy का Subscription नहीं लिया है and you are planning to take Unacademy Subscription, don't forget to use this code MPS, you will get 10% का discount. And also you can follow me on Unacademy. कोई बहुत लोग पूछ रहे हैं मेरी मॉडर्न हिस्ट्री क्लास कहाँ मिलेगी, देखो ये जो मेरी वीडियो है इसके नीचे ही डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डली हुई है, फॉलो मानवेंद्र ऑन Unacademy, उस लिंक पे क्लिक करो, Unacademy ऐप पे मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ पे फॉलो का बटन होगा, फॉलो कर लेना। वहाँ पे मेरी already M H one, M H two, M H three ऐसे करके एम एच इक्कीस तक क्लासेस पड़ी हुई हैं, आप उनको देखिए। मॉडर्न हिस्ट्री का वन स्टॉप सॉल्यूशन है, कोई पैसा नहीं देना है, कोई रुपये नहीं देने। अगर वो कुछ आपसे कोड मांगता है एंट्री के लिए तो MPS डाल दीजिएगा, पैसा नहीं लगेगा इसमें, ठीक है। और Subscription लेना है तो वहाँ भी आपको यही कोड यूज़ करना है। This is my Telegram ID, जहाँ से आप मेरे इस session के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, Unacademy Manvendra, ठीक है। चलिए तो अब बात करते हैं आप लोगों के आ, कोई भी डाउट हो तो हम देखेंगे, ठीक है।
स्वागत है आप सभी का Unacademy में। This is Manvendra Pratap Singh and let's start today's the Hindu news analysis. चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के न्यूज डिस्कशन की। जल्दी से एक बार थम्स अप कर दो कि मुझे ये पता पड़ जाए कि मेरी वॉइस जो है वो आप तक पहुंच रही है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है। और जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दो जिससे आपके और दोस्त लोग भी उठ जाएं, है ना। हम लोग इतने सुबह सुबह उठें तो दूसरों को बिना उठाए कैसे मानेंगे। तो ये दोनों काम आप जल्दी से करिए। मुझे बताइए कि मेरी वॉइस आप तक पहुंच रही है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है। And we will start our session, ठीक है। और डिजिटल बोर्ड जो है वो आज सही हो जाएगा, तो नेक्स्ट कल से जो क्लास लेंगे हम डिजिटल बोर्ड पे लेंगे। अभी कुछ टेक्निकल इश्यूज चल रहे हैं, मैंने आपको कल बताया था I think session में, तो उस डिजिटल बोर्ड के अंदर, इसलिए उस पर क्लास नहीं ले रहा हूँ। चलिए, और वैसे भी हमें पढ़ने से मतलब होना चाहिए तो पढ़ हम रहे हैं। जल्दी से वीडियो को शेयर कर दो भाई, कितना समय लगाओगे, इतना समय लगाओगे, इतनी बार बुलवाओगे। और थम्स अप कर दो, बता दो मेरी वॉइस पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है। तो I think मेरी वॉइस जो है वो पहुंच रही है, एवरीथिंग is fine. And इसी के साथ हम हमारे session को शुरुआत करते हैं। आज का हमारा जो session है वो स्टार्ट करेंगे हमारे आज के मोटिवेशन थॉट से। और बहुत ही शानदार बात यहाँ पे गाइज लिखी हुई है। ये बात यहाँ पे कहती है, if the plan does not work change the plan but never the goal. मतलब इससे शानदार बात सुबह सुबह हम लोग क्या पढ़ सकते हैं कि भाई होता क्या है ना कि देखो आप लोग preparation शुरू करते हो या फिर आप लोग कोई भी काम शुरू करते हो, हमें देखने को क्या मिलता है कि हम उस चीज़ को करते हैं बट कभी-कभी जिस तरीके से हम चाहते हैं उस तरीके से हमें रिजल्ट नहीं मिलता है। तो ठीक है भाई, रिजल्ट नहीं मिलता है तो हम लोग क्या करते हैं कि हम सोचते हैं कि हमने जो प्लान किया था वही गलत है, है ना। तो भाई कम से कम तीन चार ट्राई तो करो। ये लाइफ में हर चीज़ पे एप्लीकेबल होता है। आप लोग स्टूडेंट्स हैं तो मैं आप लोगों के लिए ये बोलूँगा कि ये आपके एग्जाम पे मतलब एप्लीकेबल होता है। आप कोई एग्जाम दोगे दो बार, तीन बार, चार बार यूपीएससी दे रहे हो, कम से कम यूपीएससी में तीन अटेम्प्ट तो लेके चलो कि भाई आपको आराम से देने हैं, ऑनेस्ट होके देने हैं। बहुत सारे लोग जो होते हैं वो बहुत इम्पेशेंट होते हैं, एक साल दिया नहीं हुआ, सोचते हैं कि भाई यूपीएससी अपने लिए नहीं है, छोड़ दो। पर भाई जिनके पाँच पाँच साल में सिलेक्शन हो रहे हैं, क्या फिर वो लोग अगर इम्पेशेंट होते तो क्या यूपीएससी में सेलेक्ट हो पाते? तो बहुत ही सिंपल बात है, आपकी लाइफ में ये हर स्टेप पे आप इसको इंप्लीमेंट कर सकते हो। If the plan does not work change the plan but never the goal. I hope I am clear, मेरी वॉइस और मेरी बात आप तक पहुंच चुकी होगी। गाइज अगर आपने अभी तक इंडिया का best learning platform Unacademy download नहीं किया है तो जाइए इसको डाउनलोड करिए। इंडिया के बेस्ट टीचर्स आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं एंड इनसे पढ़ने की अपॉर्चुनिटी को मत गंवाइएगा। बात करें Unacademy के Subscription की, तो आप Unacademy पे प्लस का Subscription ले सकते हैं, आप Unacademy पे आइकॉनिक का Subscription ले सकते हैं। What is the difference between plus and iconic? तो प्लस में देखो, आइकॉनिक में देखो, आपको दोनों में ही क्लासेस टीचर्स की देखने को मिलेगी। बट आइकॉनिक में क्या होगा कि अगर आपको समय समय पर लगता है कि भाई मुझे ये डाउट है, मुझे वो डाउट है, और आपको किसी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, सब्जेक्ट में कुछ प्रॉब्लम्स आती है तो उस सब्जेक्ट के एक्सपर्ट्स आपसे बात करेंगे। आप आंसर राइटिंग लिखोगे तो आपकी आंसर राइटिंग चेक करी जाएगी। तो ये तभी संभव है जब आप Unacademy का ये आइकॉनिक Subscription लेंगे, जिसका कॉस्ट 12 मंथ का है 69,500, 24 मंथ का है 1,07,000, 36 मंथ का है 1,41,000। बट बात क्या यहीं रुकती है? तो जवाब है नहीं। यहाँ पे we are there for you, हम आपकी हेल्प करने के लिए हैं। एंड आपने ये कोड यूज़ कर देना है, आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा इन Unacademy के इस सब्सक्रिप्शन में। तो डोंट वेट फॉर इट, जाइए सब्सक्रिप्शन लीजिए, क्यों अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं, जल्द से जल्द जाइए पढ़ाई वढ़ाई शुरू करिए। और आप ऑप्शनल की तैयारी भी हमारे साथ कर सकते हैं, आप ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शन भी हमारे साथ ले सकते हैं। जैसा कि आपको पता है प्री 21 से पहले छः महीने पाँच महीने अब रह गए हैं, तो हमने छः महीने का ये कोर्स लॉन्च किया, आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। हमने 2022 के लिए कोर्स लॉन्च किया है, आप उसमें इनरोल कर सकते हैं। हमने 2023 के UPSC के लिए कोर्स लॉन्च किया है, आप उसमें इनरोल कर सकते हैं। आप मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं, this is my profile on Unacademy, Manvendra Pratap Singh, आपको ये सर्च करना है, ये गंदी सी इमेज मिलेगी। यहाँ पे आप मेरी फ्री ऑफ कॉस्ट जो मॉडर्न हिस्ट्री की क्लासेस होती हैं वो अटेंड कर सकते हैं, जिसकी ऑलरेडी 21 लेक्चर्स वहाँ पे पड़े हुए हैं, आप जाके देख सकते हैं। एंड आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं for the PDF of this session. तो I hope I have got clear myself, मैंने अपनी बातें आप तक रखी हैं और इसी के साथ हम फिर आज के सेशन को बढ़ाते हैं आगे। तो आज हमें जो एडिटोरियल डिस्कस करने हैं वो है तीन। एक हम करेंगे pursuing national interest at the United Nation high table, then we will discuss another editorial taxing वाला, एंड लास्ट आर्टिकल जो है हम डिस्कस करेंगे routes to government private through partnership. ठीक है, बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहला आर्टिकल जो है वो है टैक्सिंग क्लंकर्स। देखो इस आर्टिकल पे मैं आगे बढ़ूं तो थोड़ा पहले आपको बेसिक दे देता हूं, ये आर्टिकल बताने की कोशिश क्या कर रहा है। देखो हमारे देश में बहुत सारे व्हीकल्स ऐसे होते हैं जो एक टाइम पीरियड के बाद भी चलाए जा रहे हैं और, और ज़्यादा पोल्यूशन कर रहे हैं। इसके चलते हुए सरकार जो है एक प्लान कर रही थी कि भैया आफ्टर सर्टेन टाइम पीरियड इन व्हीकल्स को बैन कर दिया जाए, इन व्हीकल्स को चलाना अलाउ नहीं रखा जाए। उसी के चलते हुए कदम बढ़ा था और उसी के चलते हुए ये आर्टिकल आया है। देखो क्या हुआ, from April first next year से ये इम्प्लीमेंट होगा और ऐसा मतलब अनुमानित है कि ये जो है ये चीज़ यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो जाएगी। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की एक प्रपोज्ड पॉलिसी थी जिसमें इनका ऐसा था कि जो गवर्नमेंट व्हीकल्स होंगी वो एट इयर्स के बाद स्क्रैप कर दी जाएंगी और जो सरकारी प्राइवेट व्हीकल्स होंगी वो फिफ्टीन इयर्स के बाद स्क्रैप कर दी जाएंगी। आप देख सकते हैं फिफ्टीन इयर्स के पास स्क्रैप करी जाएंगी और एट इयर्स के बाद आपकी गवर्नमेंट व्हीकल्स स्क्रैप करी जाएंगी। तो क्या ये डायरेक्टली स्क्रैप करी जाएंगी, कैसे स्क्रैप करी जाएंगी, क्या सोचा जा रहा है सरकार के द्वारा, क्या ऐसा पॉलिसी लेके आई जा रही है सरकार के द्वारा?
तो पहले मैं आपको समझा रहा हूँ कंटेक्स्ट। तो सरकार यहाँ पे कोशिश ये करने वाली है कि इन व्हीकल्स के ऊपर after this certain time period जो है वो रोड टैक्स बढ़ा देगी, ठीक है। अब रोड टैक्स बढ़ाने से क्या होगा कि भैया आदमी को जब लगेगा कि यार फालतू में मेरी गाड़ी में मुझे इतना पैसा ज़्यादा देना पड़ रहा है, इससे अच्छा कि मैं अपनी गाड़ी को बेच के हटाऊं या फिर अपनी गाड़ी को स्क्रैप कर दूं। और बेचना भी क्यों नहीं चाहेगा, क्योंकि बेचने का भी जो अमाउंट है तो कोई खरीदने वाला बंदा भी तो देखेगा ना कि भाई मान लो मैं तीस हज़ार रुपये में कोई गाड़ी खरीद रहा हूँ, आज की डेट में क्या होता है, बहुत पुरानी पुरानी गाड़ी जो है पचास हज़ार साठ हज़ार रुपये मिल जाती है, लोग ले लेते हैं। अब अगर इसी के ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़े, किसी आदमी को पता है कि मैंने पचास साठ हज़ार रुपये में गाड़ी तो खरीद ली, लेकिन चलाने में मेरा भट्टा बैठ जाएगा और एक महीने में मुझे अस्सी हज़ार रुपये नब्बे हज़ार रुपये टैक्सी देने पड़ जाएंगे, एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है, तो क्या ये आदमी कभी भी तीस पचास साठ हज़ार की गाड़ी खरीदेगा? जवाब है नहीं। तो यहाँ पे ये कोशिश करी जाएगी सरकार के द्वारा। अब उसको अपन थोड़ा डिटेल में देखते हैं, मैंने एक छोटा सा आपको बैकग्राउंड अभी दिया है। अब गवर्नमेंट ने देखो यहाँ पे डिसाइड ये किया था कि भैया जो कॉमर्शियल ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हैं और जो they will have to ten to twenty five percent extra on road tax after eight years. और मैंने एक चीज़ यहाँ पे तो गलत टर्मिनोलॉजी यूज़ करी थी, जो मैंने बोला था ना कि सरकार पब्लिक व्हीकल्स को जो होगा उसको एट इयर्स का होगा और प्राइवेट व्हीकल्स को आपका फिफ्टीन इयर्स होगा। ये पब्लिक नहीं है, ये होगा कॉमर्शियल, ठीक है। It it is not public, it's not about the government. जितने भी कॉमर्शियल व्हीकल्स हैं उसके लिए ये एट ईयर्स वाला नियम एप्लीकेबल होगा। करना क्या है, करना ये है कि भैया दस से पच्चीस परसेंट एक्स्ट्रा रोड टैक्स देंगे हर आठ साल के, मतलब आठ साल होने के बाद कॉमर्शियल व्हीकल्स जितने भी हैं। और वहीं जो आपके पर्सनल व्हीकल्स हैं, जो आपके प्राइवेट व्हीकल्स हैं, वो आपको पंद्रह साल के बाद जो है वो इस तरीके का ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा। तो ये जो स्कीम है ये कोशिश करी जा रही है लोगों के मन में एक डर बैठाने की regarding the more payment of the money, और इसके थ्रू सड़क पे से गंदे व्हीकल्स को हटाने की। तो यहाँ पे जो मेन पर्पस क्या है, पर्पस तो ऑफकोर्स हमें दिख रहा है कि एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना का पर्पस है, और उसके लिए पीनल टैक्सेशन का कानून जो है ये करने की कोशिश करी जा रही है सरकार के द्वारा, जिससे कि लोगों के अंदर कहीं ना कहीं डेटरेंस क्रिएट हो, ठीक है। फिर देखो राइटर यहाँ पे बोलते हैं कि जो ये एडिशनल टैक्स प्रपोज हुआ है ये ऐसा होना चाहिए कि जो बेचने वाला अमाउंट है उससे ज़्यादा हो। मतलब बिल्कुल सिंपल सी बात है ना, जैसे मान लो मेरे पास कोई जैन गाड़ी पड़ी है, जैसे पुरानी वाली छोटी गाड़ी नहीं आती थी जो मौत के कुएं में घूमती है, है ना, तो उस वाली गाड़ी को मान लो मैं तीस हज़ार रुपये में बेच सकता हूँ। अब मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, वही बात मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि किसी बंदे को पता है कि तीस हज़ार में गाड़ी तो खरीद लेगा और साल भर में इसके ऊपर एक लाख रुपए टैक्सी देना पड़ जाएगा, तो क्या कोई आदमी मेरे से गाड़ी खरीदेगा? जवाब है नहीं। तो मेरे पास ऑप्शन क्या बचेगा? इसको स्क्रैप करना। क्या करना? स्क्रैप करना। कोई अपनी गाड़ी को अपनी मर्जी से स्क्रैप थोड़ा करेगा, आप चाहे कितना भी पॉल्यूशन वॉल्यूशन का कहानी बताते रहो। तो फिर सरकार ने यहाँ पे ये पीनल वाला जो कॉन्सेप्ट लाया है इसके थ्रू करने की कोशिश करी जा रही है। और इसमें राइटर ये सजेशन देते हैं कि जो आप ये जो एडिशनल टैक्स लगा रहे हो ना, ये अमाउंट इतना होना चाहिए कि आदमी को ये लगे कि भाई ये गाड़ी लेने में मेरे लिए फ़ायदा नहीं है।
इसके बाद रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो हैं नितिन गडकरी साहब हमारे, उन्होंने ये भी कहा है कि जो ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्री है फ्यूचर में उसके प्राइजेस में रिडक्शन लाया जाएगा और उसका कारण यही होगा कि जो ये पुराने व्हीकल्स हैं ये रिसाइकल किए जाएंगे तो इनके जो सामान है वो यूज़ किए जा सकते हैं। तो 20 से 30% का गिरावट देखने को मिल सकता है ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन प्राइजेस के अंदर फ्यूचर में, जिससे कि लोग पुराने व्हीकल्स को खरीदने की जगह नए व्हीकल्स की तरफ अपना आ, कह सकते हो आपकी मूड बनाए खरीदने के लिए। इसके बाद यहाँ पे देखो राइटर जो हैं वो ये भी बोलते हैं कि व्हीकल रजिस्ट्रेशन डेटाबेस जो है वो हर स्टेट को अपना अपडेट करने की ज़रूरत है, हर स्टेट को ये मेंटेन करने की ज़रूरत है कि भैया उनके यहाँ पे कितने ऐसे कॉमर्शियल व्हीकल्स हैं जो एट ईयर प्लस हैं, कितने ऐसे प्राइवेट व्हीकल्स हैं जो फिफ्टीन ईयर प्लस हैं, जिससे कि कल को जब ये स्कीम इंप्लीमेंट हो तब इसको जो डेटाबेस रहे उस समय तक तैयार रहे और उस स्कीम को इम्प्लीमेंट करते समय यहाँ पे सरकारों के पास एक आप कह सकते हो पूरा डेटा हो कि भाई ये ये चीज़ें हैं, यहाँ यहाँ पे ऐसे ऐसे लोगों के पास ये ये व्हीकल्स की इतने इतने समय हो चुका है, ठीक है। इसके बाद देखो राइटर जो हैं वो ये बोलते हैं कि इस तरीके का डेटा अगर सरकार मेंटेन करेगी, अपडेट करेगी, अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट मेंटेन करेगी तो फ्यूचर में ये बेनिफिट करेगा इन स्क्रैपेज पॉलिसी। स्क्रैपेज पॉलिसी मतलब इसी का यहाँ पे राइटर जो हैं वो बात कर रहे हैं। तो this is it guys, this is our article. Last में राइटर ये बोलते हैं कि भैया इन दी एंड हमें चाहिए तो देश को साफ सुथरा, और ये जो नई पॉलिसी है काइंड ऑफ एक अच्छा कदम है इस डायरेक्शन में, इसको अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाए, अच्छे से लागू किया जाए, उसके बाद अपने आप ही चीज़ें जो हैं वो बेटर हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल के ऊपर, pursuing national interest at the United Nation high table. आज देखो एडिटोरियल्स तो आए हैं, एडिटोरियल्स में एक भी जो कल दिल्ली में हुआ उस पर आया नहीं है। कल हम देख सकते हैं कि कल फ्लड आ जाएगी उन एडिटोरियल्स के ऊपर, तो कल के पेपर में ऐसा देखा जा सकता है। ऑल्दो वो हमारे लिए इतना रिलेवेंट नहीं होगा एडिटोरियल वाले पर्सपेक्टिव से, बट कल आएंगे, क्योंकि आज क्या हुआ एडिटोरियल थोड़ा पहले लिख गया होगा या पहले डिसाइड हो गया होगा पब्लिश करना है, और दिन में इंसिडेंट घटा था, तो दुर्भाग्यपूर्ण घटना जो कल दिल्ली में हुई है, तो उस पर हमें कल एडिटोरियल्स दिखेंगे। Although that will not be that much relevant for us, but ऐसे ही मैंने ये एक गेस किया आज, मतलब मैंने आज न्यूज़पेपर देख रहा था तो मुझे आज सुबह ऐसा लग रहा था कि आज एडिटोरियल्स तो वही आएंगे यार, मतलब हम लोगों के लिए इतना रिलेवेंट नहीं रहेगा, बट आज एडिटोरियल्स अच्छे आए हैं और कल प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि इस प्रोटेस्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एडिटोरियल्स देखने को मिले। चलिए आगे, आगे बढ़ते हैं, pursuing national interest at the United Nation high table. इस पे मैं जाऊं उससे पहले थोड़ा सा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में हम चर्चा करते हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, किसकी है जल्दी बताओ। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है it's an part of, it's part of United Nation, ठीक है। जो पांच ऑर्गन्स हैं यूनाइटेड नेशंस के, उसमें से एक पार्ट ये भी है, एक ऑर्गन ये भी है। पांच ऑर्गन कौन कौन से हैं? एक है जनरल असेंबली, एक है ट्रस्टशिप काउंसिल, एक है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, एक है international court of justice and then secretariat, ठीक है।
तो ये जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली यही पहला वाला था, यूनाइटेड नेशन चार्टर 1945 के अकॉर्डिंग जो है इसको बनाया गया है। One of the six principal organ of the United Nation है, ठीक है। और to work to maintain international peace and security की यहाँ पे बात हो रही है। इसका पर्पस क्या है, तो हमने वो भी देखा कि इसका पर्पस क्या है। इसका पर्पस है to maintain international peace and security. Total member United Nation Security Council में कितने होते हैं गाइस? 15 होते हैं, ठीक है। पी फाइव प्लस वन एक टर्म हम यूज कर रहे थे ईरान न्यूक्लियर डील में, उसमें जो ये पी फाइव थे ना वो यूएनएससी के ही 5 परमानेंट मेंबर्स थे। कौन कौन होते हैं ये? ये United States, Russia, France, China and UK. क्या बोला मैंने? China, Russia, France, UK and US, ठीक है। ये आपके पी फाइव नेशंस हैं, परमानेंट 5 मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के। टोटल मेंबर्स होते हैं 15, जिसमें 5 आपके परमानेंट हो गए, 10 आपके नॉन परमानेंट हो गए। जो नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं इनकी तख्ता जो है वो समय समय पे चेंज होता रहता है इन 2 इयर्स, ठीक है। इनका टेन्योर कितना होता है? परमानेंट वाले तो फिक्स हैं भाई, जो नॉन परमानेंट वाले जो 10 हैं उनका जो दो-दो साल पे टेन्योर जो है वो चेंज होता रहता है। हर मेंबर, हर मेंबर के पास एक वोट होता है, बट अगर ये जो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं ये किसी भी चीज़ पे अपनी वीटो पावर का यूज़ करके मना कर दें कि भाई हमें खुश नहीं लग रहा है, इसमें से कोई एक भी कर दे तो भी सारी चीज़ वहीं की वहीं रुक जाएगी, ठीक है। जो प्रेसिडेंसी है इस, अ, असेंबली की वो भी रोटेट होती है हर month among its 15 members. Headquarter जो है इसका वो कहाँ है? न्यूयॉर्क में, ठीक है। तो I think we got the sufficient information regarding United Nation Security Council. Now come to the editorial part. यहाँ पे देखो एडिटोरियल क्या कहने की कोशिश कर रहा है वो देखने की कोशिश करते हैं। Pursuing national interest at the United Nation high table. देखो ये राइटर जो हैं वो इस आर्टिकल में क्या कहेंगे, मैं इसको समराइज करूंगा। इसमें ऐसे बहुत हमारे मतलब उसका ऐसा कोई ऐसा नहीं है जो हमारे बहुत एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट है। कुछ पॉइंट्स आर वेरी गुड, तो वो हम डिस्कस करते हैं। देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत का जो टेन्योर है वो 2021 से 22 का है। राइटर ये बोलते हैं हम नॉन परमानेंट मेंबर बने हैं इस बार, जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स थे उसमें से एक अपना इंडिया भी है। राइटर एक बात बोलते हैं, बहुत ही ऑनेस्ट रिव्यू रखते हैं, वो ये कहते हैं कि देखो भारत जो है वो परमानेंट मेंबरशिप की डिमांड कर रहा है। भारत क्या कहता है कि पी फाइव की जगह पी सिक्स कर दो और फिर आपको 10 नॉन परमानेंट रखने हैं तो रख दो भैया, हमको भी परमानेंट मेंबर बनाओ। ऑल्दो अपने पास परमानेंट मेंबर बनने का अपॉर्चुनिटी एक समय थी जब नेहरू जी हमारे हेड हुआ करते थे, तो नेहरू जी से जब पूछा गया तब इन्होंने भैया कहा नहीं भाई चाइना डिजर्व करता है, हम डिजर्व नहीं करते, हम जब डिजर्व करेंगे तब आप हमें दीजिएगा। और फिर भैया हमारे हाथ से जो ये परमानेंट 5 में एक पोजीशन जो है वो हाथ से छिन गई। अभी बात करते हैं इसकी कि इंडिया राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भारत जो है समय समय पे डिमांड करता है कि हमें परमानेंट मेंबर बनाओ, ठीक है। तो मुद्दा यहाँ पे ये आ जाता है, राइटर ये बोलते हैं कि भैया परमानेंट मेंबर तो अभी जल्दी में तो लगेगा नहीं, मतलब लग नहीं रहा है और ऐसा पॉसिबल भी नहीं है प्रैक्टिकली कि आपको अगले 1 2 3 4 साल के अंदर परमानेंट मेंबर बना दिया जाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का।
तो राइटर ये बोलते हैं कि आपके पास अभी जो आया है, जो नॉन परमानेंट मेंबर की ये सीट आई है, आप इसको फुली यूटिलाइज करिए। आप इन दो सालों में अपनी जो इंडिया की पहुंच है वो पूरे विश्व के सामने दिखाइए। आप अपने ओपिनियंस को वहाँ पे अच्छे से रखिए, आप वहाँ पे अपना डोमिनेंस क्रिएट करिए, जिससे कि फ्यूचर में आपको सोचा जाए कि भैया आपको नॉन परमानेंट मेंबर बना दिया जाएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे समझ नहीं पा रहे होंगे कि सर परमानेंट मेंबर बनने का फ़ायदा क्या है। तो भाई नाम से समझ में आ रहा है ना, वो चेंज नहीं होंगे, परमानेंट मेंबर फिक्स हैं, नॉन परमानेंट मेंबर इंडिया आज है कल नहीं होगा, ठीक है। दूसरा, परमानेंट मेंबर के पास वीटो पावर है, जैसे कि चाइना जो है, हम जब भी टेररिस्ट को डेजिग्नेट करने की कोशिश करते थे यूनाइटेड नेशन से, तब होता क्या था, चाइना वीटो पावर का यूज़ करके हर बार रोक दे रहा था, यही हो रहा था ना। तो यही चीज़ें जो हैं वो वीटो पावर के साथ बहुत एडवांटेज लेके आएंगी अगर इंडिया भी परमानेंट मेंबर बन जाता है। तो राइटर यहाँ पे बोलते ये हैं कि देखो भाई आपका साथ अब जो आपके पास है आप इस पे फोकस करिए। राइटर ने दो तीन पर्सपेक्टिव में इन बातों को बोला है, जैसे पहला कि चाइना फैक्टर, चाइना जो है उससे आपकी बन नहीं रही है, आपके बॉर्डर पे प्रॉब्लम्स हो रही हैं, आप इस बात को वहाँ पे रखिए, आप इन बातों को घुमा फिरा के बताइए कि चाइना किस तरीके से बॉर्डर पे जो गलत चीज़ों का यूज़ कर रहा है, किस तरीके से गलत गतिविधियों का यूज़ कर रहा है। आप टेररिज्म पे फोकस करिए। देखो इंडिया जो है पाकिस्तान के अगेंस्ट में इतनी अलग अलग प्लेटफॉर्म्स में टेररिज्म के अगेंस्ट में बोलता है तो उसका कहीं ना कहीं फ़ायदा भी मिलता है। एग्जाम्पल है F A T F, F A T F की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान तो गया ही था, याद होगा आपको। तो कैसे गया था? क्योंकि इंडिया ने भी कहीं ना कहीं समय समय पे इसका बहुत अपोज किया है कि पाकिस्तान जो है टेररिज्म को प्रमोट करता है। तो ये सारी बातें जो हैं वो राइटर यहाँ पे कहते हैं कि भैया जो थाली में है अभी उसको खाओ, जो नहीं है उसके बारे में मत सोचो, और थाली में जितनी चीज़ें हैं उसको इतना अच्छे से खा लो कि फ्यूचर में लोग आपको और खाना देने के लिए सोचे ना। बात आपको समझ में आ गई होगी, शॉर्ट वर्ड में मैंने आपको ये बात कह दी है, ठीक है। बढ़े आगे, चलिए। Routes to government private thought partnership, ठीक है, ये क्या है? Routes to government private thought partnership, ये बहुत शानदार टाइटल है और आर्टिकल भी बहुत शानदार है। इसमें एक बात आप समझना, यहाँ पे ये टाइटल पढ़ने में आधे लोग समझ नहीं पाएंगे कि क्या बात कहना चाह रहा है ये आर्टिकल। ये article routes to government private thought partnership की बात कर रहा है, यहाँ पे गवर्नमेंट प्राइवेट पार्टनरशिप की बात नहीं हो रही है। क्या बात हो रही है? ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट प्राइवेट थॉट की यहाँ पे बात हो रही है और आपको ये समझना होगा कि इसका मतलब क्या है। देखो मैं पहले इस आर्टिकल को डिटेल में हम चलेंगे, समझेंगे, बट बेसिकली पहले थोड़ा सा आइडिया ले लो कि ये आर्टिकल जो है ये किस चीज़ के बारे में बात करता है। एक्चुअली ये आर्टिकल ये बात कर रहा है कि आज की डेट में सरकार जो है ऐसा नहीं है कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स का लाभ नहीं उठा रही है। देखो ऑफकोर्स कभी-कभी क्या होता है ना कि जो हमारे सिविल सर्वेंट्स हैं बहुत ज़्यादा ओवरबर्डन होते हैं और पॉलिसी मेकिंग में उनको इतना यूज़ मतलब और भी इतने काम होते हैं तो वो उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते, रिसर्च नहीं कर पाते हैं, और विभिन्न विभिन्न फील्ड के फिर एक्सपर्ट्स को इंक्लूड किया जाता है।
जो प्राइवेट पर्सन्स होते हैं कि भैया आओ आप इस पर हेल्प करो, ये करो वो करो। तो राइटर यहाँ पे एक बात उठाते हैं, ये राइटर ये बात उठाएंगे कि भैया आप प्राइवेट इंडिविजुअल्स को रिक्रूट मत करो, उनसे मैन पावर मत लो, आप उनके थॉट्स को उनसे मांगो, काम आप ही करो लेकिन आप उनसे थॉट की पार्टनरशिप करो इंस्टेड ऑफ किसी बंदे को हायर करने की जगह। अभी डिटेल में आएंगे तो आपको और समझ में आएगा कि आर्टिकल क्या कहने की कोशिश कर रहा है। देखो, ministry of skill development and entrepreneurship ने लॉन्च किया है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। यहीं पे एक प्री का क्वेश्चन आपका बन जाता है कि भैया ये P M K V Y जो है ये किस मिनिस्ट्री के अंडर वर्क कर रही है? तो ministry of skill development and entrepreneurship. प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना नाम से ही समझ में आ रहा है कि स्किल डेवलपमेंट के लिए ये स्कीम चलाई जा रही है। अब इसका 3.0 करके जो फेज़ है, थर्ड फेज़ जो है, उसको इनिशिएट करने की बात करी जा रही है और दो हज़ार पंद्रह में ये लॉन्च हुई थी, बट उसी को आगे बढ़ाते हुए यहाँ पे बात ये किया जा रहा है कि जो 3.0 है, ये जो अभी इसका थर्ड संस्करण इसको स्टार्ट करने की बात कर रहे हैं, इसको दो फेज में किया जाएगा। पहला 2020 से 21 फिस्कल ईयर में और दूसरा जो है 2021 से 2026 फिस्कल ईयर में, ठीक है। इसके बाद देखो राइटर जो है वो आते हैं कि भैया गवर्नमेंट जो है उसके पास कहीं ना कहीं कैपेसिटी की कमी है in the in the section of knowledge and resource of private individuals to forge thought partnership. जैसे मान लो कोई स्कीम बनाई जा रही है, कोई कानून मतलब कुछ गवर्नमेंट द्वारा कोई पॉलिसी बनाई जा रही है, तो यहाँ पे देखा क्या जाता है कि गवर्नमेंट के पास काफ़ी समय ऐसा देखने को मिलता है कि रिसोर्सेज की कमी है, जानकारों की कमी है। तब गवर्नमेंट क्या करती है, उस काम को करने के लिए प्राइवेट इंडिविजुअल्स को हायर कर लेती है, उनसे वो काम कराती है। तो यहाँ पे राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भैया आप प्राइवेट इंडिविजुअल्स को हायर मत करिए, आप थॉट पार्टनरशिप करिए, आप उनके थॉट्स को उनसे मांगिए, आप उनके थॉट्स को इंक्लूड करिए, उनके थॉट्स को इनकलकुलेट करिए और मैन पावर का मत हायर करिए। जैसे अभी क्या हो रहा है ना कि एक गलत धारणा बन चुकी है कि प्राइवेट एक्सपर्टीज का लेने का मतलब है कि उनको मैन पावर की तरह लो, बट उनके मैन पावर की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको उनके एक्सपर्टीज की ज़रूरत है, आपको उनके थॉट प्रोसेस की ज़रूरत है कि किस चीज़ को किस तरीके से करना है। अब राइटर फिर देखो बाद में बोलते हैं कि इन सब चीज़ों में जो एक समस्या है वो है फंडिंग की। देखो रुपए पैसे की कमी है, इसकी वजह से ये चीज़ इतनी बेटरली इतनी बेटर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हो पाती है एंड एसेट्रा एसेट्रा वो यहाँ पे लिखते हैं। लास्ट में राइटर जो है वो ये बोलते हैं कि भैया पब्लिक का इंटरेस्ट तो यही है, सर जनता का भला ही है अगर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होगी और ये पार्टनरशिप थॉट पार्टनरशिप होगी जिसमें प्राइवेट इंडिविजुअल्स जो हैं वो अपने विचारों को सरकार तक पहुंचाएंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट एक्सपर्टीज़ हैं उनकी जिस जिस फील्ड में उस उस फील्ड में जब भी सरकार को उनकी ज़रूरत होगी तो वो सरकार को अपनी नॉलेज शेयर करेंगे। और ये जो है ये हमारे कंट्री जो आज की डेट में बहुत सारी प्रॉब्लम फेस कर रही है वो उसको कहीं ना कहीं सॉल्व करने में मदद करेगी। इसका मैं आपको एक एग्जांपल दे दूं कि कैसे ये समझना, क्या करने की बात करें। जैसे सिविल सर्वेंट्स ही तो देखो पॉलिसी मेकिंग करते हैं, बाद में ब्यूरोक्रेट्स जो हैं सेक्रेटरीज में जाके यही तो बनते हैं।
तो देखो civil servant of course they are expert, यार इतना एग्जाम क्वालिफाई करके जाते हैं, बट क्या वो किसी एक चीज़ के एक्सपर्ट होते हैं? मान लो भैया वुमेन्स के ऊपर कोई स्कीम लानी है, कोई पॉलिसी लानी है, अब ठीक है सिविल सर्वेंट्स ने बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन क्या वो इतनी एक्सपर्टीज रखते हैं कि बिल्कुल उनको पता है कि महिलाओं की क्या दिक्कत है, क्या समस्याएँ हैं, किस तरीके की चीज़ें उनको फ़ायदेमंद कर सकती हैं, या इस स्कीम के अंदर क्या ऐसे रिफॉर्म्स लाए जाएँ जो महिलाओं को फ़ायदेमंद हो। तो ऐसे सिचुएशन में सरकार को क्या करना चाहिए कि जो इस फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं उनके थॉट्स को इनकलकेट करें और इसके लिए इनके और इनके बीच में पार्टनरशिप हो। This is what this article is all about. I think I have got myself clear again. ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो बढ़े आगे। तो आज का फ्रंट पेज कुछ इस तरीके से है। इधर है अनुष्का शर्मा, इधर Unacademy की समिट होने वाली है 2.0, भैया अटेंड कर लेना, तुम लोगों के लिए यह है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। काफ़ी सारे स्पीकर्स जो हैं वो अपने विचार आपके साथ शेयर करेंगे, कैसे आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। जी हाँ, ये वही समिट है जिसमें लास्ट टाइम किरण बेदी जी और इन सब ने काफ़ी सारी अच्छी अच्छी बातें बोली थी, तो इस बार फिर होगा और इस बार मिस मत करिएगा। यहाँ पे ये देखो बड़ा दर्दनाक एक इंसिडेंट कल हुआ है दिल्ली के अंदर, और tractor rallies turn violent as farmers enter capital. अब ये डिस्कशन अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो बिल्कुल ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन देश दुनिया में जो भी चीज़ें हैं थोड़ा बहुत तो देखना पड़ता है। तो यहाँ पे देखने को कल, अ, काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें मिली, काफ़ी बड़े हिंसक जो, अ, चित्र थे वो टीवी स्क्रीन्स पे कल देखने को हम सभी को मिले, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। और अनार्की जो है वो कहीं किसी को कभी नहीं ले जाती है। जिस तरीके का ये इंसिडेंट हुआ, काफ़ी ज़्यादा पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान हुआ। आपने ऐसे वीडियोस देखे हैं जिसमें, अ, वॉयलेंट हुए हैं जो लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे थे, और आपने ऐसे देखा कि ट्रैक्टर्स के थ्रू जो रोड ट्रांस, जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन था उसको हार्म किया गया। सब चीज़ों का एक ही सारे की सब जो नुकसान हुआ है या आपके हमारे पैसे का ही हुआ है। अ, जिन्होंने भी ये किया है उन्होंने अपने ही टैक्स का जो टैक्स पे करते हैं उसी का नुकसान किया है, और काफ़ी खतरनाक सिचुएशन कल जो है वो देखने को मिली थी। पैरामिलिट्री फोर्सेस डिप्लॉय करी गई थी और ये एक बहुत दर्दनाक इंसिडेंट होता है। देखो जब भी आपके अपने ही कंट्री में आपको पैरामिलिट्री फोर्सेस लगानी पड़ जाती है तो वो दिखाता है कि कितना खतरनाक ये, अ, मामला जो है वो बढ़ गया है। और कल हमारे देश का गणतंत्र दिवस था, रिपब्लिक डे था, पूरे विश्व की नज़र हमारे ऊपर थी, उसी में ये इंसिडेंट हुआ। तो अब जो भी है let's see कि क्या जांच में आता है कि कौन इसके पीछे उत्तरदायी है एंड क्या-क्या चीज़ें हैं ये देखने को मिली। ये रेड फोर्ट वाला भी एक इंसिडेंट हुआ, इसमें भी लोगों के अपने अलग-अलग ओपिनियन आ रहे हैं कि फ्लैग लगाया था, नहीं लगाया था, डिसरिस्पेक्ट हुआ कि नहीं हुआ, and I don't want to comment on it, but जो भी था चीज़ें ठीक नहीं थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। AMU buries time capsule to mark its centenary year. देखो ये क्या है, ऐसे तो कोई न्यूज़ अपने यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ठीक है, टाइम कैप्सूल क्या है थोड़ा समझ लो भाई। देखो ऐसे एक हाईली खतरनाक मेटल्स के अंदर जो है वो काफ़ी सारी चीज़ें लिख के डाली जाती हैं। क्यों डाली जाती हैं कि मान लो भैया कल को पूरा विश्व ख़त्म हो गया, पृथ्वी नष्ट हो गई, फिर से नया जन्म हुआ, नए लोग आए, फिर किसी ने ज़मीन खोदी, तो जैसे आज हम हड़प्पा सिविलाइजेशन देखते हैं तो कल लोग हमारे बारे में पढ़ेंगे। तो this is what time capsule is all about. और एएमयू ने यही अपनी हिस्ट्री के बारे में टाइम कैप्सूल में लिख के बरी किया। ऐसे और भी बहुत सारे इंसिडेंट समय समय पे देखने को मिलते हैं, ठीक है भाई। वीडियो शेयर नहीं कर रहे हो तुम लोग, लाइक नहीं कर रहे हो, इतना तो कर दिया करो यार, अपना डिसलाइक कर दिया करो, इतना तो कर सकते हो ना। चलो इसके बाद क्या है, elephant calf rescued from well as well as, आप कहोगे सर एलिफेंट काफ लिखा हुआ और यहाँ तो पेंगोलिन की पिक्चर है, तो दोनों ही चीज़ यहाँ पर रेस्क्यू करी गई है। और ये घटना है आपकी कोलकाता की, जहाँ पे ये चीज़ देखने को मिली है। हम पेंगोलिन के इंसिडेंट समय समय पे पढ़ते रहते हैं, आपको पता है, मैंने आपको फिर बोल रहा हूँ पेंगोलिन बहुत न्यूज़ में रहता है, इसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। तो आप क्या जानकारी होनी चाहिए कि पेंगोलिन चोरी हो रहा है? नहीं, पेंगोलिन का जो आ, बारे में जो जानकारी होनी चाहिए वो मैंने पहले भी दी हुई है, लेकिन मैं स्टिल फिर से रिपीट कर रहा हूँ। पहले तो देखो दो टाइप के पेंगोलिन जो हैं वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं जो पाए जाते हैं। एक है इंडियन पेंगोलिन, दूसरा है चाइनीज़ पेंगोलिन। इंडियन पेंगोलिन जो है वो इंडिया के अंदर है और आप देख सकते हो इसको, ये बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका में भी पाया जाता है। चाइनीज़ पेंगोलिन जो है वो नाम से समझ में आ रहा है कि चाइना के पास ज़्यादा है, चाइना के आसपास के बॉर्डर पे ज़्यादा है, भूटान, नेपाल, ठीक है, इधर ज़्यादा पाया जाता है। पेंगोलिन को थ्रेट क्यों है? तो देखो इनको थ्रेट इसलिए कि इनकी हंटिंग करी जाती है, पोचिंग करी जाती है, इनके जो शरीर, अब इनके स्किन या फिर इनके I think if I am not wrong, इनके मीट का जो यूज़ है वो मेडिसिन में किया जाता है। एज वेल एज जो पेंगोलिन का ये शेल होता है, लोग बताते हैं, अब आपने तो कभी देखा नहीं है कि अगर ये गोल ऐसे गोल होकर बैठ जाता है तो आप इसके ऊपर हथौड़ा भी मारोगे तो टूटता नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा इसका काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनल ट्रेड होता है चाइना, वियतनाम एक्सेट्रा एक्सेट्रा पे। इसके बाद इसका प्रोटेक्शन स्टेटस, जब भी किसी जानवर के बारे में पढ़ना है उसका प्रोटेक्शन स्टेटस जरूर पढ़ना है। यूपीएससी इस चीज़ के ऊपर पास्ट में फोकस करती हुई पाई गई है। तो आईयूसीएन में रेड लिस्ट में आता है ये, ठीक है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर इंडियन पेंगोलिन जो है वो इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। चाइनीज पेंगोलिन जो है आपका गाइस ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, ठीक है, क्लियर हुई बात। इसके अलावा schedule first part first of wild life protection act 1972 में भी इसके एंट्री जो है वो है। एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ, पेंगोलिन जो है आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर इंडियन पेंगोलिन इंडेंजर कैटेगरी में है, Chinese pangolin critically endangered category में है। ज़्यादा खतरनाक पोजीशन में इसका मतलब चाइनीज पेंगोलिन है जिसकी ज़्यादा खस्ती हालत है।
Wild life protection act 1972 के शेड्यूल फर्स्ट पार्ट फर्स्ट में भी आपको इसकी एंट्री मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद Gehlot government brings M sand policy for construction work. देखो मैं आपको एक बहुत छोटा सा पॉइंट बोलना चाहूँगा और अगर समझदार हो गए तो समझ में आएगा। It's not necessary to read a news, पूरा कहानी, बैकग्राउंड, ये वो सब कुछ पढ़ना। मैं आपको ये अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मे बी आपका ओपिनियन इस पर डिफर कर सकता है। देखो मैंने देखा है बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे आप ये न्यूज़ पढ़ेंगे, ठीक है, तो अब इस न्यूज़ पे भी पूरी कहानी बता, मतलब पढ़ने लग जाओगे, पूरी कहानी तीस मिनट की समझ लोगे, बैकग्राउंड समझ लोगे, ठीक है। मतलब if I know about this thing तो मैं आपको यहाँ पे इसको पचास पाँच डायमेंशन से कवर करके बता सकता हूँ। मैं पूरा एक घंटे का लेक्चर आपको इस पर ले सकता हूँ। सिर्फ इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे ये पेंगोलिन वाला ही ले लो या फिर ये ले लो, बट क्या हमें ये करना चाहिए? हमें ये नहीं करना चाहिए। आप लोग करंट अफेयर पढ़ते हो, आप लोगों को एक दिन का करंट अफेयर एग्जाम में याद नहीं करना है, आपको पूरे साल का करंट अफेयर याद करना है, एक साल से ज़्यादा करंट अफेयर याद करना है। You should read only what is relevant for you on that day. आप ये मत सोचो कि मुझे पास्ट में इससे रिलेटेड क्या पढ़ना था, मुझे प्रेजेंट में क्या पढ़ना था। मतलब ऑफकोर्स बैकग्राउंड एंड ये वो अलग चीज़ है, लेकिन जैसे अब ये है तो अब भाई इसी से आप रिलेट करें, कोई और न्यूज़ पढ़े जा रहे हो, कोई और न्यूज़ पढ़े जा रहे हो, तो ये तरीका बहुत गलत है। मतलब ठीक है वो न्यूज़ में भी इंपॉर्टेंट हो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन आज के अखबार के साथ आप क्यों पढ़ रहे हो उसे भाई, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो? वो फिर आएगी न्यूज़, रिपीट होगी, या फिर आपने पहले जब मैगजीन्स पढ़ी होंगी वहाँ मिल जाएंगी। तो ये जो तरीका है ना कि डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे आप यही सब करे जा रहे हो, ये मत किया करो, कोई मतलब नहीं है, आप अपना टाइम जो है वो वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। This is my view about this. आपका चेंज हो सकता है, लेकिन मेरा जो कहना है कि न्यूज़पेपर को उतना ही समय दो जितना उस दिन का न्यूज़पेपर डिजर्व करता हो, ना कि इतना कि भाई आपका मन कर रहा है कि मुझे इससे ये रिलेट करना है, मुझे ये रिलेट करना है। एज ए टीचर जैसे मैं अपनी बात बताऊं तो मैं अभी आपको इसी टॉपिक्स के ऊपर कम से कम दस चीज़ें बता दूं। अब जैसे मैंने आईयूसीएन रेड लिस्ट बताई, अब मैं पांच जानवर का खोल के आपको रेड लिस्ट ही बताता रहूं, बट क्या वो of course that can be important, but क्या वो अभी रिलेवेंट है? हम अभी तो न्यूज़पेपर एनालिसिस कर रहे हैं ना, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं ना। तो यही मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग जब खुद भी पढ़ा करें तो इधर उधर मत भटका करिए, सीधे चला करिए, है ना। वो कहावत है कि इधर उधर भटक जाता हूँ मैं, तो मत भटकिएगा नहीं, ठीक है। ये बात समझो। मैं आप लोगों को क्यों बोल रहा हूँ कि बहुत सारे लोग आप में से ये चीज़ कर रहे हैं और जो कि बिल्कुल सही नहीं है। अब देखो गवर्नमेंट ने, राजस्थान गवर्नमेंट का ये है, एक तो माइनिंग को रोकने के लिए 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पे जो बजरी है और ये सब चीज़ें वो निकली जाती थी, जो रिवर बेड सैंड जिसको हम बोलते हैं इंग्लिश में, बजरी को इंग्लिश में बोलते हैं रिवर बेड सैंड, बजरी का यूज़ कंस्ट्रक्शन वर्क्स में होता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर इलीगल माइनिंग के ऊपर बैन लगा दिया था 2017 में राजस्थान के ऊपर, और उसके बाद से यहाँ पे डिमांड काफ़ी है बजरी की, इस तरीके के मटेरियल की, लेकिन जो है कुछ डिमांड ज़्यादा है लेकिन सप्लाई पूर्ति नहीं हो पा रही थी, जिसके चलते हुए मैन्युफैक्चर्ड सैंड जो है वो यहाँ पे बनाने की घोषणा कर दी गई है। मतलब बनाने का मतलब इसको इंडस्ट्री स्टेटस दे दिया गया है कि इस फील्ड में जो है लोग अपना इन्वेस्टमेंट करें, लोग इस फील्ड में काम करें और अब डिपेंडेंट जो है फिर वो रिवर बेड सैंड पे ना रहना पड़े लोगों को। तो it can be a game changer और ये राजस्थान में ये न्यूज़ आई थी, ठीक है। Trump impeachment goes to Senate. अब ये वाला आर्टिकल हमने देखो पहले भी पढ़ा हुआ है, लेकिन ठीक है अपन जल्दी से एक बार रिपीट करते हैं। देखो यूएस में इंपीचमेंट कैसे होता है, वहां पे एक होता है सेनेट, एक होता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, है ना। जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स होता है वो वहाँ का लोअर हाउस होता है, सेनेट जो होता है वो वहाँ का अपर हाउस होता है। यूएस में कोई प्रेसिडेंट को इम्पीच करने का जो राइट है वो सिर्फ और सिर्फ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास होता है, वहाँ के लोअर हाउस के पास होता है। जब वहाँ का लोअर हाउस किसी बंदे को इम्पीच कर देता है तब मैटर जाता है वहाँ की सेनेट में। वहाँ की सेनेट इस मैटर को एज ए कोर्ट की तरह सुनती है। इस समय जब इम्पीचमेंट के बाद जब रिमूवल की बात होती है प्रेसिडेंट के, तो वहाँ पे सेनेट को प्रिसाइड करते हैं वहाँ के सुप्रीम कोर्ट के जज, और वो दोनों तरफ से एविडेंस लेते हैं, दोनों पार्टियों से एविडेंस लेते हैं। फिर होता वोटिंग ही है, जैसे पार्लियामेंट में होती है वैसी वोटिंग ही होती है, बट बस कहने के लिए एज ए कोर्ट की तरह फंक्शन करते हैं। और अगर फिर यहाँ पे इनके अगेंस्ट में वोट चला जाता है तो ट्रम्प साहब के ऊपर एक रिमूवल टाइप का जो वो क्लेम था वो ऐसा हो जाएगा। पर ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। पहले भी इनके ऊपर ये इम्पीचमेंट का प्रोसेस स्टार्ट किया गया था, और वैसे भी अब तो बाइडन साहब जो हैं वो वहाँ पे लीड कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पर अभी मुद्दा जो है वो ये है आपका कि इम्पीचमेंट ये हमने जाना समझा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करी, थोड़ा सा इसमें और एक दो चीज़ जानो कि इंडिया से इसका क्या डिफरेंस है। तो देखो इंडिया में हमारा जो प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट है वो लोअर हाउस में भी इनिशिएट किया जा सकता है, अपर हाउस में भी इनिशिएट किया जा सकता है। बट हमने यूएस में क्या देखा कि सिर्फ और सिर्फ लोअर हाउस में इनिशिएट होगा, उसके बाद ही मैटर अपर हाउस में जाएगा, ठीक है। दूसरा, हमारे यहाँ कोई कोर्ट वोर्ट की तरह फंक्शन नहीं होता है भैया, लोकसभा अपनी तरह करेगा, राज्यसभा अपनी तरह करेगा। तो ये भैया अब दो बेसिक चार डिफरेंस थे यूएस एंड इंडिया इम्पीचमेंट के बारे में। तो I hope you got clear about this, कि आपको समझ में आ गया होगा। ये बात ध्यान रखिएगा, वहाँ का जो लोअर हाउस है that is house of representatives, वहाँ का जो अपर हाउस है that is senate, and जो और जो सिर्फ इम्पीचमेंट की पावर होती है वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास होती है, और जो रिमूवल की पावर होती है वो सेनेट के पास होती है। इसको याद करने का एक तरीका होता है, सेनेट के सामने आप लिख देना सोल पावर टू रिमूव, और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के सामने लिख देना सोल पावर टू इम्पीच।
ठीक है, दैट, uh, आई थिंक ये जो है आप लोगों के, uh, बात जो है दिमाग में आ गई होगी। Yes, it is important for CDS exam also. You can give any exam after getting, uh, after watching this analysis. कोई सा भी एग्जाम आप दे रहे हो, ऑफकोर्स यूपीएससी का हम पर्सपेक्टिव से करते हैं, लेकिन देखो मैं आपको फिर एक बहुत, मैं चीज़ों का एग्जाम्पल से बताता हूँ भाई। देखो ये भाई एक पानी का गिलास मान लो, ठीक है। अब ये पानी का गिलास इतना भर सकता है, यूपीएससी के जीके का लेवल यहाँ तक है, है ना, इससे ऊपर किसी के जीके का लेवल है, मतलब जीएस जो आप बोलते हो दूसरे एग्जाम की दृष्टि में इसको जीके बोला जाता है। तो यूपीएससी के एग्जाम के लेवल का जनरल नॉलेज जो है या करंट अफेयर जो है वो किसी एग्जाम में पूछा जाता है? जवाब है नहीं। तो जब आप इतनी तैयारी करके रखोगे तो जब इतने इतने क्वेश्चन आएंगे छोटे लेवल के तो आप कर ही दोगे ना। बहुत सिंपल सी बात है यार, इसमें सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। चलो बढ़े आगे। एज पेंडेमिक।